हेलो स्टूडेंट्स, आज हम cell cycle and cell division वाले चैप्टर के, यानी कोशिका चक्र और विभाजन वाले जो चैप्टर है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। ये क्वेश्चन अच्छे हैं, मतलब आपके कॉन्सेप्ट बेस्ड हैं, कुछ तो डायरेक्ट क्वेश्चन भी है, है ना, जो नीट में आ रखे हैं वैसे क्वेश्चंस भी है, यानी प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस भी यहाँ पर अवेलेबल हैं, राइट। तो ये क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट है कि आप अगर इनको ढंग से समझेंगे तो इसी टाइप के क्वेश्चंस वापस नीट के अंदर रिपीट होते हैं। तो ये वापस अगर रिपीट होते हैं तो आपके सिलेक्शन को बहुत अच्छा सपोर्ट कर सकते हैं, इसका मतलब आपके कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर सकते हैं, राइट। तो स्टार्ट करते हैं cell cycle and cell division, कोशिका चक्र और विभाजन के questions. Given below is a schematic breakup of the phases, stages of the cell cycle. नीचे कोशिका चक्र की प्रावस्थाओं अवस्थाओं का योजनाबद्ध विभाजन दिया गया है। Which of the following is a correct indication of the stages phases in the cell cycle? निम्न में से कौन सा कोशिका चक्र में प्रावस्था अवस्था का सही सूचक है, है ना। क्या देखा है क्वेश्चन कह रहा है कि एक डायग्राम अपने को दे रखा है, इस डायग्राम के अंदर मार्किंग कर रखी है ए बी सी और डी इस टाइप से, और अपने को आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी मार्किंग यहाँ पर ऑप्शन में सही दे रखी है, है ना। तो इस तरह से अपने को क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, डायग्राम को देखते हैं। डायग्राम के अंदर अपन पहले से ही मार्किंग कर देते हैं कौन सी क्या है, और फिर अपने को ऑप्शन मैच करना रहेगा, राइट। तो देखिए ये जो ए है यहां पर क्या दिखा रखा है, देखो ये तो है इंटरफेज, ये कौन सी फेज है, ये है एम फेज, है ना। नीचे वाली है इंटरफेज, ऊपर वाली है एम फेज, है ना। ये वाली जो सेल फेज है ये है जी वन, और डी कौन सा है एस फेज, ये कौन सा है जी टू, और ये जो है एम फेज है। एम फेज में भी दो फेज हो गई, एक को कह रहे हैं कैरियोकाइनेसिस, एक को हम कह रहे हैं कैरियोकाइनेसिस, और एक को हम क्या कह रहे हैं साइटोकाइनेसिस, है ना। कैरियोकाइनेसिस में भी क्या होता है, केंद्रक विभाजन में फिर क्या होता है, चार अवस्थाएं दे रखी है, वन टू थ्री एंड फोर, यानी ये कौन कौन सी फेज हो सकती है, एक होती है प्रोफेज, एक होती है मेटाफेज, एक होती है एनाफेज, एक होती है टेलोफेज, पूर्वावस्था, मध्यावस्था, अंत्य और पश्चावस्था और अंत्यावस्था, ठीक है ना। तो इस तरह से फेजेस दे रखी है। अब अपने को मैच करना है कि जो फेज है इनसे कौन सा ऑप्शन कई सही तरीके से मैच किया गया है। तो देखिए फर्स्ट कहता है बी मेटाफेज है, तो ये जो बी है हमारे सामने हमने देख लिया, ये तो एनाफेज है, इसका मतलब ये तो सही तरीके से मैच नहीं किया गया है। दूसरा कहता है सी कैरियोकाइनेसिस है, यानी सी जो है वो केंद्रक विभाजन है। तो अगर आप देखते हैं सी को तो सी क्या है, साइटोकाइनेसिस, कोशिका द्रव्य विभाजन है, केंद्रक विभाजन नहीं है, यानी ये भी पॉसिबल नहीं है। फिर देखते हैं तीसरा कह रहा है डी सिंथेसिस फेज, डी यहां पर कौन सी है, एस फेज, और एस को हम क्या कहते हैं, सिंथेसिस फेज कहते हैं। इसका मतलब यहां पर करेक्ट जो मैच किया जा रहा है वो कौन सा है, सी।
अच्छा, फोर्थ में क्या प्रॉब्लम आ रही है? ए बता रहा है साइटोकाइनेसिस, तो अगर हम देखते हैं ए को तो हमने यहां मार्क कर रखा है कैरियोकाइनेसिस, यानी कोशिका द्रव्य विभाजन, केंद्रक विभाजन जिसकी बात करते हैं। तो कोशिका द्रव्य विभाजन होगा नहीं, साइटोकाइनेसिस होगा नहीं, कैरियोकाइनेसिस होगा, इसका मतलब यह भी यहां पर गलत तरीके से मिलाया गया है। तो इस क्वेश्चन के लिए जो सही आंसर है वो है सी। सेकंड क्वेश्चन कहता है condensation of chromosome occurs in, गुणसूत्रों का संघनन किस अवस्था में होता है, यह सवाल हमसे पूछ रहा है। तो क्रोमोसोम का कंडेंसेशन कब होता है, गुणसूत्रों का संघनन कब होता है, अगर इस बात को अपन समझें तो अपने को पता होना चाहिए कि इंटरफेज में हमें क्रोमेटिन दिखाई देता है, है ना। जीवन जब स्टार्ट होती है तो हमें क्या दिखाई देता है, क्रोमेटिन। एस फेज में क्या होता है, क्रोमेटिन डबल हो जाते हैं। जी टू में भी क्या रहता है, क्रोमेटिन ही रहता है। लेकिन जैसे ही एम फेज आती है, एम फेज की जैसी प्रोफेज आती है तो क्रोमेटिन का कंडेंसेशन यानी उसका संघनन शुरू हो जाता है और वो गुणसूत्रों में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है। यानी क्रोमेटिन का जो संघनन, गुणसूत्र बनने की जो प्रक्रिया है वो प्रोफेज में तो स्टार्ट होती है और मेटाफेज में कंप्लीट हो जाती है। लेकिन अगर क्वेश्चन अगर आता है कि बताओ गुणसूत्रों का संघनन कौन सी स्टेज में होता है, कौन सी फेज में होता है, तो हम क्या कहेंगे, प्रोफेज में होता है। ठीक है, लेकिन यहां पर ऑप्शन देखें, प्रोफेज फर्स्ट दे रखा है, प्रोफेज सेकंड दे रखा है, एनाफेज भी दे रखा है और मेटाफेज भी दे रखा है, यानी कंफ्यूजन यहां पर क्रिएट कर रखा है। लेकिन अगर अपन परफेक्टली अपनी नॉलेज वाइज अपन आंसर निकालते हैं तो अपन ये कहेंगे कि प्रोफेज फर्स्ट में क्रोमोसोम का कंडेंसेशन होता है, लेकिन प्रोफेज सेकंड में पहले से ही क्रोमोसोम पूर्ण रूप से विसंगनित, यानी कह सकते हैं अपन प्रोफेज सेकंड जब आएगी, अर्धसूत्री द्वितीय जब आएगी, तो उस दौरान क्या होगा, गुणसूत्र पूर्ण रूप से विसंगनित होते ही नहीं है। जब पूर्ण रूप से विसंगनित होता ही नहीं है, पूरा कंप्लीटली उनका डीकंडेंसेशन होता ही नहीं है, तो प्रोफेज सेकंड के अंदर कंप्लीट कंडेंसेशन नहीं होता। तो अगर प्रोफेज फर्स्ट और प्रोफेज सेकंड में से अगर अपन कंपैरिजन करते हैं तो अपन प्रोफेज फर्स्ट को यानी पूर्वावस्था प्रथम को प्राथमिकता देते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर, आंसर लगाएंगे अपन ए, प्रोफेज फर्स्ट। ठीक है, प्रोफेज सेकंड के लिए अपन क्या बोलेंगे कि प्रोफेज सेकंड में क्रोमोसोम का कंडेंसेशन कंप्लीट नहीं होता है, पूरा नहीं होता है, क्योंकि वो पूरे विसंगनित हुए ही नहीं थे, डीकंडेंसेशन हुआ ही नहीं था उनका, फटाफट आगे प्रोफेज सेकंड, इसलिए ऐसा हुआ है ना। एनाफेज में तो वैसे भी क्रोमोसोम का गुणसूत्रों का विभाजन होता है, और मेटाफेज के अंदर क्या होता है, क्रोमोसोम का कंडेंसेशन कंप्लीट होता है, पूरा होता है। अगर ये क्वेश्चन हमसे पूछता कि बताओ गुणसूत्रों का संघनन पूर्ण कहां होता है, तो हम क्या आंसर लगाते हैं, उसका डी लगाते हैं, मेटाफेज। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के हिसाब से जो आंसर जाना चाहिए वो है A, prophase first. The role of meiosis यानी अर्धसूत्री विभाजन की भूमिका क्या है। क्वेश्चन कह रहा है कि बताओ मियोसिस यानी अर्धसूत्री विभाजन क्या करता है, ये हमें बताना है। ठीक है, पहला ऑप्शन कहता है फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स यानी युग्मकों का निर्माण करता है। दूसरा कहता है ब्रिंगिंग ऑफ हैप्लोफेज, अगुणित अवस्था की स्थापना करता है। तीसरा कहता है ब्रिंगिंग ऑफ डिप्लोफेज, द्विगुणित अवस्था की स्थापना करता है। और चौथा कहता है कंप्लीटिंग लाइफ साइकिल, जीवन चक्र पूरा करने में काम आता है।
तो देखो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ज्यादातर बच्चे फटाफट फटाफट क्या कर देते हैं, ए आंसर लगाते हैं या युग्मक बनाने में। कई ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो हैप्लॉइड हैं, अगुणित हैं, जैसे कि प्लांट। आपने देखा होगा कि शैवाल यानी एल्गा हैप्लॉइड है, ब्रायोफाइटा कैसा है, हैप्लॉइड है। तो अगर इनको गैमेट बनाने होंगे, अगर इनको युग्मक बनाने होंगे, तो क्या ये मियोसिस करेंगे क्या? क्या ये अर्धसूत्री करेंगे क्या? नहीं करेंगे ना, क्योंकि इनकी ऑलरेडी बॉडी कैसी है, हैप्लॉइड है। तो ये क्या करेंगे, माइटोसिस करेंगे, समसूत्री करेंगे। यानी अगर युग्मक ही बनाने होंगे तो क्या नहीं किया जाएगा, माइटोसिस, मियोसिस नहीं करके माइटोसिस भी किया जा सकता है। इसका मतलब अर्धसूत्री विभाजन का महत्व युग्मक बनाने में नहीं गया, क्योंकि कहीं ना कहीं युग्मक तो समसूत्री से भी बनते हैं, है ना। दूसरा कहता है ब्रिंगिंग हैप्लोफेज, अगुणित अवस्था डेवलप करना। बिल्कुल सही है, क्योंकि अर्धसूत्री विभाजन ही वो विभाजन है जिससे हम द्विगुणित अवस्था को अगुणित अवस्था में कन्वर्ट कर सकते हैं, है ना। The meiosis is only process by which we can convert diploid cell into the haploid cell, है ना, यही एक प्रोसेस रहता है। इसका मतलब हाँ बिल्कुल सही है कि टू एन को एन में कन्वर्ट करने के लिए मियोसिस बहुत ज्यादा जरूरी है, अर्धसूत्री विभाजन बहुत ज्यादा जरूरी है। इसका मतलब विभाजन की जो भूमिका है वो कहां जाती है, ब्रिंगिंग ऑफ हैप्लोफेज, यानी बी आंसर के लिए जाती है। सी कहता है ब्रिंगिंग डिप्लोफेज, द्विगुणित अवस्था बनाने में, नहीं डिप्लोफेज के लिए नहीं होता। डिप्लोफेज वापस लानी अगर है तो या तो फर्टिलाइजेशन होना चाहिए और या फिर उस सेल के अंदर डायरेक्टली माइटोसिस यानी समसूत्री विभाजन हो जाना चाहिए। Completing of the life cycle, life cycle को तो पूरा करने के लिए मियोसिस भी चाहिए और फर्टिलाइजेशन भी चाहिए, यानी निषेचन भी चाहिए, तब जाके दोबारा से टू एन का वापस टू एन वाली स्टेज जो है आ पाएगी। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर जाता है वो है B. Which of the following events are not characteristic feature of telophase? निम्न में से कौन सी घटना टीलोफेज का विशिष्ट लक्षण नहीं है? आप देखें यहाँ पे नहीं है पूछा है, इसका मतलब अपन क्या लगाएंगे, नॉट के ऊपर मार्किंग करेंगे, नॉट को हाईलाइट करेंगे। नहीं है क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है, है ना। निम्न में से कौन सा टीलोफेज का लक्षण नहीं है, राइट। पहला ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन कहता है chromosome material condenses, condenses to form compact mitotic chromosome. ठीक है, गुणसूत्र पदार्थ संघनित होकर माइटोटिक गुणसूत्रों में परिवर्तित हो जाते हैं। ठीक है, क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो अगर आप देखा जाए तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है, क्योंकि हमसे पूछा है टीलोफेज के लिए। आप देखें टीलोफेज के लिए, टीलोफेज में क्या होता है? टीलोफेज में क्रोमोसोम का डीकंडेंसेशन होता है और गुणसूत्र अपने अस्तित्व को खो देता है ना, यानी क्रोमोसोम अपना जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो लूज कर देता है, वो खत्म कर लेता है और वापस क्रोमेटिन में कन्वर्ट होने लग जाता है। जबकि पहला स्टेटमेंट कह रहा है क्रोमोसोम मटेरियल कंडेंसेस, यानी गुणसूत्र पदार्थ संघनित होकर माइटोटिक गुणसूत्र में कन्वर्ट हो जाता है। नहीं, ऐसा तो प्रोफेज में होता है, टीलोफेज में तो होता नहीं है। यानी ये वाला कैरेक्टरिस्टिक प्रोफेज का है, टीलोफेज का नहीं है, यानी ये नहीं हो सकता।
दूसरा कहता है nucleolus, Golgi complex and ER reform, यानी केंद्रिका, गोल्जी काय तथा ईआर का पुनर्निर्माण होता है। बिल्कुल सही है। प्रोफेज में इन सब का डिसोल्यूशन हुआ था, ये सब विलुप्त हुए थे और टीलोफेज में आते आते दोबारा से बन जाएंगे। इसका मतलब ये वाला प्रोसीजर तो टीलोफेज का है। तीसरा कहते हैं nuclear envelope assembles around the chromosome cluster, chromosome समूह के चारों ओर न्यूक्लियर आवरण का निर्माण हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, यानी टीलोफेज जब आती है तो क्या होगा, जो क्रोमोसोम जो मटेरियल है वो धीरे धीरे लूज होने लगता है, वो क्रोमेटिन में कन्वर्ट होने लगता है और उसके चारों ओर केंद्रक झिल्ली का यानी न्यूक्लियर एनवेलप का निर्माण होने लगता है। ठीक है, तो ये वाला पॉइंट भी यहां पर हो सकता है। फोर्थ पॉइंट कहता है centromere splits and chromatid separates, centromere टूटते हैं तथा क्रोमेटिड पृथक हो जाते हैं। ये तो एनाफेज में होता है, है ना। जब स्पिंडल फाइबर तर्कु तंतु क्रोमोसोम को पकड़ के खींचते हैं तो सेंट्रोमियर टूटता है और दोनों क्रोमेटिड अलग हो जाते हैं। तो ये तो किसका है, एनाफेज का है, यानी ये यहाँ पे नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद में कहता है chromosome cluster at opposite spindle pole and their identity as discrete element is lost. Chromosome समूह विपरीत ध्रुवों, स्पिंडल ध्रुवों पर एकत्रित हो जाते हैं तथा पृथक तत्व के रूप में उनके अस्तित्व की हानि हो जाती है। ठीक है, बिल्कुल सही है, ये वाला पॉइंट भी होगा। ठीक है, यानी कौन सा पॉइंट होगा, chromosome cluster opposite spindle pole पे, यानी विपरीत ध्रुवों पे पहुंच जाएंगे और वो अपने अस्तित्व को खत्म कर देंगे, यानी ये वाला पॉइंट भी टीलोफेज का ही है। तो हमसे सवाल क्या पूछा गया, हमसे सवाल पूछा गया कौन सा नहीं होगा। आप देखें नॉट है तो नॉट है तो कौन सा नहीं है, फर्स्ट नहीं है और फोर्थ नहीं है, यानी इसका आंसर क्या जाता है, सेकंड, फर्स्ट एंड फोर्थ। बाकी वाले जो ऑप्शंस हैं उसमें कहीं ना कहीं टीलोफेज से रिलेटेड बातें दे रखी है, तो आंसर है इसका B. Clear. Which is not true for anaphase, anaphase अवस्था के लिए कौन सा सही नहीं है, है ना, not true पूछा, देखें आप, not true है, कौन सा असत्य है, ये सवाल हमसे पूछा गया है। तो पहला ऑप्शन कहता है Golgi body and ER are reformed, Golgi काय तथा अंतःप्रद्रव्यी जालिका पुनर्निर्माण हो जाता है। दूसरा कहता है chromosome moves to the opposite pole, यानी गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं। तीसरा कहता है spindle pole move farther apart, spindle ध्रुव की आगे गति करके भिन्न हो जाते हैं। और तीसरा कहता है centromere split and chromatid separate, centromeres टूट जाते हैं और क्रोमेटिड जो है वो अलग अलग हो जाते हैं। तो बिल्कुल अगर अपन इस क्वेश्चन में देखें तो असत्य क्या है, असत्य है इसका ए, क्योंकि गोल्जी बॉडी, ईआर है ना, और अपन कह सकते हैं न्यूक्लियोलस, ये सारे कब बनते हैं, ये सारे दोबारा से बनते हैं टीलोफेज में, ये सारे के सारे प्रोफेज में विलुप्त होते हैं और टीलोफेज में बनते हैं। और हमसे पूछा गया है जो एनाफेज से रिलेटेड नहीं है वही तो निकालना है, तो ये एनाफेज से रिलेटेड, ये एनाफेज से रिलेटेड नहीं है, ये तो प्रोफेज से रिलेटेड है। ठीक है, दूसरा कहता है chromosome move to opposite pole, गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं। ये बिल्कुल सही है, एनाफेज में क्रोमोसोम टूटते हैं और विपरीत ध्रुवों की ओर जाते हैं, है ना। Spindle pole move farther apart, बिल्कुल सही है, धीरे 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 तर्कु तंतु जो है वो ध्रुवों की ओर जाने लगते हैं, ये ऑप्शन कह रहा है, तो इसका मतलब ये भी सही है। और चौथा कह रहा है सेंट्रोमियर स्प्लिट होता है, एनाफेज में सेंट्रोमियर टूटता है, है ना, गुणसूत्र बिंदु टूटता है और दोनों क्रोमेटिड एक दूसरे से अलग होकर ध्रुवों की ओर पहुंच जाते हैं। यानी ये तीनों ऑप्शन एनाफेज के लिए सही है, बट फर्स्ट ऑप्शन जो है वो किसके लिए दे रखा है, फर्स्ट ऑप्शन तो दे रखा है वो टीलोफेज के लिए दे रखा है, इसलिए ऑप्शन गलत है, राइट। तो आंसर रहेगा इसका A. The term synaptonemal complex refers to site of. Synaptonemal complex शब्द क्या प्रदर्शित करता है, है ना, ये सुना होगा आपने सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स। क्वेश्चन कह रहा है बताओ सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स से आप क्या समझते हो, इसका आंसर हमें निकालना है। फर्स्ट ऑप्शन कहता है क्रोमेटिड सेपरेशन, यानी क्रोमेटिड अलग अलग होने के स्थान को, यानी जब क्रोमेटिड अलग अलग हो जाते हैं उस पॉइंट को अपन सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहते हैं। दूसरा कहता है स्पिंडल अटैचमेंट, यानी जहां पे स्पिंडल तर्कु तंतु जुड़ते हैं उस स्थान को सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहते हैं। तीसरा कहता है रेप्लिकेशन, जहां पे प्रतिकृतिकरण होता है, रेप्लिकेशन होता है, उस स्थान को कहते हैं। और चौथा कहता है chromosome aligned at and recombination, chromosome पंक्तिबद्ध तथा रिकॉम्बिनेशन के स्थान को कहते हैं। सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स सीधा पॉइंट आना चाहिए तो मियोसिस याद आ जाना चाहिए, अर्धसूत्री विभाजन याद आना चाहिए, उसका प्रोफेज फर्स्ट याद आना चाहिए, और उस प्रोफेज फर्स्ट की जो सेकंड स्टेज है जाइगोटीन, वो अपने को याद आना चाहिए। जाइगोटीन में दो होमोलोगस क्रोमोसोम है, दो समजात गुणसूत्रों का जोड़ा बनता है जिसको युगली या सिनेप्स कहते हैं, और उनके बीच में अगर प्रोटीन का इकट्ठा यानी प्रोटीन एक्यूमुलेट हो जाते हैं तो एक कॉम्प्लेक्स बन जाता है जिसको सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहते हैं। यानी सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स दो होमोलोगस क्रोमोसोम, दो समजात गुणसूत्रों के बीच में होता है और उनके बीच में जब प्रोटीन का एक्यूमुलेशन हो जाता है तो एक जटिल कह सकते हैं संकुल बनता है, कॉम्प्लेक्स बनता है जिसको अपन सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहते हैं, राइट। यानी सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स क्या होगा, क्रोमोसोम जो है वो अलाइन हो जाएंगे, आपस में जोड़े बना लेंगे और फिर वो जीन विनिमय की क्रिया करेंगे, यानी जो कहते हैं ना क्रॉसिंग ओवर, फिर वो क्रॉसिंग ओवर करने वाले होंगे। इसका मतलब इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर जाता है D. Division of cytoplasm after completion of nuclear division is called. केंद्र की विभाजन पूर्ण होने के बाद हुआ कोशिका द्रव्य विभाजन कहलाता है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, है ना, कि जब सेल साइकिल की हम बात करते हैं, एम फेज की हम बात करते हैं, कोशिका चक्र में एम अवस्था की जब बात करते हैं तो एम अवस्था की दो अवस्थाएं होती हैं, है ना। एक को कहते हैं कैरियोकाइनेसिस, एक को कहते हैं साइटोकाइनेसिस, यानी केंद्रक विभाजन और कोशिका द्रव्य विभाजन। तो ये पूछ रहा है कि जब केंद्रक विभाजन हो जाता है तो उसके बाद की कौन सी अवस्था आती है, कैरियोकाइनेसिस के बाद क्या आता है? तो ऑब्वियसली बात है कैरियोकाइनेसिस के बाद सीधा साइटोकाइनेसिस आता है। तो पहला ऑप्शन देता है साइटोकाइनेसिस।
है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाता है? ए, साइटोकाइनेसिस। बी कहता है कैरियोकाइनेसिस, तो कैरियोकाइनेसिस तो खुद न्यूक्लियर डिवीजन है, केंद्रक विभाजन है। क्रॉसिंग ओवर तो वैसे भी मियोसिस का है, वहां पे जीन विनिमय होता है। और इंटरकाइनेसिस, इंटरकाइनेसिस जो है वो मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड, अर्धसूत्री प्रथम और अर्धसूत्री द्वितीय के बीच की अवस्था को इंटरकाइनेसिस कहते हैं। क्लियर है? तो इसलिए इसका आंसर जो जाता है वो है A. In pachytene stage of meiosis the chromosome appears. Meiosis की पैकाइटिन अवस्था में गुणसूत्र कैसे प्रतीत होते हैं? यानी क्वेश्चन कह रहा है कि जब मियोसिस होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा और जब उसकी पैकाइटिन स्टेज आएगी तो आपको क्रोमोसोम कैसा दिखेगा? पहले कहता है सिंगल स्टैंडर्ड दिखेगा, दूसरा कहता है डबल स्टैंडर्ड यानी द्विक स्टैंडर्ड दिखेगा, तीसरा कहता है थ्री स्टैंडर्ड दिखेगा यानी त्रिक स्टैंडर्ड दिखेगा, और चौथा कहता है फोर स्टैंडर्ड दिखेगा। पैकाइटिन स्टेज जाइगोटीन के बाद आती है, है ना। जाइगोटीन में दो समजात गुणसूत्रों के जोड़े बनते हैं, दो होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर बनते हैं, और फिर उनके नॉन सिस्टर यानी अपुत्री क्रोमेटिड के मध्य में जीन विनिमय होता है, राइट। यानी जैसे ये क्रोमोसोम है और ये दूसरा क्रोमोसोम है, दो समजात गुणसूत्र हमने बना दिए। अब इनके बीच में क्या होता है? जीन विनिमय होता है। ये इधर जाएगा और ये इसका खंड जो है वो इधर आएगा, वो कहीं से भी हो सकता है, जीन विनिमय होता है। जीन विनिमय यानी क्रॉसिंग ओवर जिस जगह पर होता है वहां पर कियाज्मेटा बन जाता है, और ये दोनों क्रोमोसोम एक साथ हमें कैसे दिखाई देते हैं? बाइवेलेंट दिखाई देते हैं। कैसे दिखाई देते हैं? बाइवेलेंट या फिर टेट्राड दिखाई देते हैं। इनको अपन क्या कहते हैं? चतुष्क कह सकते हैं या फिर बाइवेलेंट कह सकते हैं या फिर डबल स्टैंडर्ड कह सकते हैं, राइट। और जो सिंगल स्टैंडर्ड होता है उसको अपन मोनोवेलेंट कहते हैं। तो पैकाइटिन में कैसा क्रोमोसोम दिखाई देगा? एक पूरा टेट्राड या पूरा बाइवेलेंट या डबल स्टैंडर्ड गुणसूत्र जो है वो हमें दिखाई देगा। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाता है B, right. Microtubule depolymerizing during such as colchicine is expected to. Drug जैसे कि कॉल्चिसिन के कारण माइक्रोट्यूब्यूल का अबहुलीकरण हो जाता है, ठीक है ना, जिससे क्या होगा? क्वेश्चन कह रहा है कि जो कॉल्चिसिन एक केमिकल होता है वो अगर माइक्रोट्यूब्यूल पर अटैक करता है तो माइक्रोट्यूब्यूल का डीपॉलीमराइजेशन हो जाता है, उसका बहुलीकरण जो है वो रुक जाता है। तो बताओ फिर कौन सी क्रिया होगी, क्या होगा उसके अंदर, राइट। तो मैं आपको बता दूं कॉल्चिसिन क्या है। कॉल्चिसिन एक एल्कलॉइड है जो कॉल्चिकम ऑटमनेल प्लांट के सीड से मिलता है और ये एक लिलिएसी प्लांट का जो है मेंबर है, राइट। कॉल्चिसिन एल्कलॉइड माइक्रोट्यूब्यूल यानी जिसको अपन स्पिंडल फाइबर कहते हैं, तर्कु तंतु कहते हैं, उनको बहुलीकृत नहीं होने देता, उनको बनने नहीं देता, यानी मेटाफेज का ब्लॉकर होता है कॉल्चिसिन। याद रहे, मेटाफेज स्टेज का ब्लॉकर होता है, ट्यूबुलिन प्रोटीन को बहुलीकृत नहीं होने देता जिससे स्पिंडल फाइबर नहीं बनते। अब ऑप्शन कहता है Inhibit spindle formation during mitosis, mitosis के दौरान स्पिंडल निर्माण का संदमन कर देता है। दूसरा कहता है इनहिबिट साइटोकाइनेसिस, क्या वो साइटोकाइनेसिस यानी कोशिका द्रव विभाजन का संदमन कर देता है। तीसरा कहता है allow mitosis beyond the metaphase, metaphase के बाहर माइटोसिस करने देता है, यानी मेटाफेज हो गई उसके बाद में माइटोसिस करने देता है। और फोर्थ, फोर्थ कहता है induces formation of multiple contractile ring, बहुसंकुचित वलय निर्माण को प्रेरित करता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कॉल्चिसिन स्पिंडल फाइबर नहीं बनने देता, तर्कु तंतु नहीं बनने देता, इसका मतलब इस क्वेश्चन के लिए जो सही आंसर जाना चाहिए वो जाना चाहिए A, inhibit spindle formation during mitosis, यानी माइटोसिस के दौरान स्पिंडल का नहीं फॉर्मेशन होगा, राइट, क्योंकि कॉल्चिसिन माइक्रोट्यूब्यूल पॉलीमराइजेशन का ब्लॉकर है। तो आंसर है ए। सेलेक्ट करेक्ट ऑप्शन, सही विकल्प चुनिए, यानी मैच द कॉलम है, आप देखें दो कॉलम हमारे सामने दे रखे हैं, कॉलम इधर फर्स्ट है, कॉलम सेकंड है, इधर दे रखे हैं प्रोसेस, इधर दे, दे रखी है फेजेस। अपने को क्या करना है, प्रोसेस को उनकी फेज के साथ में मैच करना है और मैच करने के बाद में जो ऑप्शन सही आएगा उसको सेलेक्ट करना है, राइट। तो देखिए पहला कह रहा है synapsis aligning homologous chromosome, synapsis समजात गुणसूत्रों को पंक्तिबद्ध कर देता है। तो सिनेप्सिस आते ही हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए जाइगोटीन फेज, कौन सी आ जानी चाहिए, जाइगोटीन। इसका मतलब ए के साथ में क्या मैच करता है, सेकंड जाइगोटीन। दूसरा कहते हैं synthesis of RNA and protein, RNA और प्रोटीन का संश्लेषण। आरएनए और प्रोटीन कौन सी फेज में बनते हैं, एक तो जी वन में बनते हैं और एक जी टू में बनते हैं, यानी इंटरफेस की बात चल रही है यहाँ पे। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारे सामने क्या दे रखा है, जी टू दे रखा है, इसलिए अपन क्या लगाएंगे, जी टू फेज लगाएंगे। Action of enzyme recombinase endonucleases, enzyme recombinase endonuclease की अभिक्रिया। दो होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में एंडोन्यूक्लिएज या रिकॉम्बिनेज आता है और वो क्या करता है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के खंडों को काट के, अपुत्री जो क्रोमेटिड होते हैं, अर्ध गुणसूत्र होते हैं, उनके खंडों को काट के आदान प्रदान कर देता है, जिसको अपन क्रॉसिंग ओवर या जीन विनिमय कहते हैं, राइट। यानी ये वाला कहां पर होने वाला है, तो ये वाला पैकाइटीन के अंदर होने वाला है। तो देखें ये सीधा कहां आएगा, पैकाइटीन स्टेज में जाएगा। और फोर्थ कहता है centromere do not separate but chromatid move towards opposite poles. Centromere तो पृथक नहीं होता, किंतु क्रोमेटिड विपरीत ध्रुवों की ओर जाने लगते हैं। सेंट्रोमियर डिवाइड नहीं हो रहा, सेंट्रोमियर टूट नहीं रहा, लेकिन फिर भी क्रोमेटिड पोल्स पे जा रहे हैं। तो याद करें एनाफेज फर्स्ट है ना, यानी जिसको अपन कहते हैं पश्चावस्था प्रथम, जिसमें स्पिंडल फाइबर समजात गुणसूत्रों को पकड़ते हैं और खींच के लेके जाते हैं और समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण कहते हैं, यानी सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम यहां पर पूछा जा रहा है। तो आंसर जाएगा एनाफेज फर्स्ट। तो देखें यहां पर एनाफेज सेकंड फर्स्ट दे रखा है क्या, बिल्कुल इसके सामने एनाफेज फर्स्ट दे रखा है, राइट। तो अपन मैच करते हैं, देखें ए के सामने क्या आ रहा है, सेकंड, तो ए के सामने सेकंड यहां पर है, तीन ऑप्शन में दे रखा है। बी के सामने क्या है, थर्ड, बी के सामने थर्ड यहां दो ऑप्शन में दे रखे हैं। सी के सामने क्या आएगा, फोर, फिफ्थ, तो सी के सामने जो फिफ्थ है वो एक ही ऑप्शन में दे रखा है, यानी इस क्वेश्चन का आंसर जाता है ए। और डी के सामने क्या आता है, फोर्थ, तो डी के सामने फोर्थ। तो करेक्ट आंसर इसका क्या जाएगा, ए ऑप्शन इसके लिए करेक्ट मैच किया गया है, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, arrange the following event of meiosis in correct sequence. अर्धसूत्री विभाजन की घटनाओं को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो अर्धसूत्री फेज, अर्धसूत्री अवस्थाएँ होती है, उनकी जो घटनाएँ होती है, उसमें जो जो प्रोसेस चलता है उनको आप सही तरीके से ऑर्गेनाइज करो, अरेंज करो और उसका सीक्वेंस बताओ, है ना। पहला दे रहे हैं क्रॉसिंग ओवर यानी जीन विनिमय, दूसरा देता है सिनेप्सिस यानी सूत्र युग्मन, तीसरा देता है टर्मिनेशन ऑफ कियाज्मेटा, कियाज्मेटा का अंत, और चौथा कहता है डिसअपियरेंस ऑफ न्यूक्लियोलस यानी केंद्रिका का अदृश्य होना। अगर आप इनको ढंग से देखते हैं, गौर से देखते हैं, तो ये सारे प्रोसेस प्रोफेज फर्स्ट के हैं, पूर्वावस्था प्रथम के हैं। है क्या है ये? प्रोफेज फर्स्ट है। प्रोफेज फर्स्ट को हम जो है पाँच उप अवस्थाओं में विभाजित करते हैं, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. कौन कौन सा आता है? सबसे पहले आता है लेप्टोटीन, दूसरा आता है जाइगोटीन, तीसरा आता है पैकाइटीन, है ना, चौथा कौन सा आता है डिप्लोटीन, और पांचवा कौन सा आता है डायकाइनेसिस, राइट। ये है प्रोफेज फर्स्ट के सीक्वेंस सारे के सारे। सबसे पहले कहते हैं क्रॉसिंग ओवर। तो आपको पता होगा कि क्रॉसिंग ओवर किसके साथ मैच करता है, तो क्रॉसिंग ओवर कहां पर होता है? पैकाइटीन स्टेज में होता है, यानी थर्ड स्टेज के अंदर क्या होता है? क्रॉसिंग ओवर। तो अपन यहां लिख देंगे ये थर्ड स्टेज का है, यानी पैकाइटीन का है। दूसरा कहता है सिनेप्सिस। सिनेप्सिस कब होता है? समजात गुणसूत्रों का जोड़ा कब बनता है? होमोलोगस क्रोमोसोम का पेयर कब बनता है? तो जाइगोटीन में बनता है। तो इसके आगे अपन लिख देंगे सेकंड जो है सीक्वेंस। तीसरा कहता है टर्मिनेशन ऑफ कियाज्मेटा। कियाज्मेटा का अंत कब होता है? तो आपको पता होगा कि टर्मिनलाइजेशन है ना, टर्मिनलाइजेशन जिसको अपन कहते हैं, यानी दो समजात गुणसूत्रों के अंदर आपस में पृथक्करण होने लगता है, कियाज्मेटा खिसकता खिसकता किनारे पर पहुँच जाता है, उसको कहते हैं टर्मिनलाइजेशन, हिंदी में कहते हैं उपांति भवन। और ये कब होता है? डायकाइनेसिस के टाइम, यानी फिफ्थ स्टेज में, राइट। और फिर कहता है डिसअपियरेंस ऑफ न्यूक्लियोलस, केंद्रिका का विलुप्त कब होता है? तो आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं, बुक्स पढ़ते हैं, तो साफ साफ लिखा हुआ मिलता है कि डायकाइनेसिस के अंत में ही क्या होता है, केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर और गोल्जी बॉडी है वो विलुप्त होने लगते हैं। इसका मतलब ये वाला प्रोसेस भी डायकाइनेसिस का ही है, है ना। तो अगर सीक्वेंस अपन देखेंगे तो टू, थ्री और फाइव एंड फाइव, इसका मतलब सबसे पहले क्या आने वाला है, सेकंड आने वाला है, उसके बाद में फर्स्ट आने वाला है, तो second, first, third and fourth, इसका मतलब ये इसका आंसर आने वाला है। इसका आंसर जाता है ए। इसमें भी आप याद रखेंगे कि पहले कियाज्मेटा का अंत आएगा और उसके बाद में क्या होगा, केंद्रिका, यानी डायकाइनेसिस के अंत में ये होगा और डायकाइनेसिस के स्टार्टिंग के अंदर ये होगा, इसलिए पहले आएगा थर्ड और फिर आएगा फोर्थ, राइट। तो second, first, three and fourth, सही आंसर इसका कौन सा जाता है, second, first, three and fourth, सही आंसर जाता है ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, in which stage of meiosis crossing over take place? अर्धसूत्री विभाजन की कौन सी अवस्था में जीन विनिमय होता है या क्रॉसिंग ओवर होता है? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। जाइगोटीन में समजात गुणसूत्रों के जोड़े बन जाते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर बन जाते हैं, और जब क्रॉसिंग ओवर पैकाइटीन होता है, जब पैकाइटीन आता है तो उनके बीच में क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है, गुणसूत्रों के खंडों का आदान प्रदान होता है, exchange of the chromosomal segment होता है। इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर जाना चाहिए वो क्या जाना चाहिए, पैकाइटीन। क्या जाना चाहिए? पैकाइटीन अवस्था जानी चाहिए। और ये पैकाइटीन अवस्था किसकी है? ये प्रोफेज फर्स्ट की है। इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा वो कौन सा रहेगा, फर्स्ट, प्रोफेज फर्स्ट। ठीक है, प्रोफेज, प्रोफेज तो माइटोसिस का समसूत्री का होता है, वो आंसर होगा नहीं। मेटाफेज, यहां पर भी वही माइटोसिस समसूत्री का दे रखा है, और एनाफेज में माइटोसिस यानी समसूत्री का दे रखा है। क्रॉसिंग ओवर जो होता है वो मियोसिस में यानी अर्धसूत्री विभाजन में होता है, राइट। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, homologous pairing in prophase first of meiosis first is called. Meiosis first की प्रोफेज फर्स्ट में जो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं उसके युग्मन को क्या कहते हैं, है ना। Prophase meiosis first, meiosis first की भी प्रोफेज फर्स्ट, और उसमें जो समजात गुणसूत्रों का जोड़ा बनता है यानी होमोलोगस क्रोमोसोम की जो पेयरिंग बनती है उसे क्या कहते हैं, तो उसको हम सिनेप्स कहते हैं, युगली कहते हैं, है ना, समजात गुणसूत्रों का जोड़ा कहते हैं। सिंपल सा पॉइंट है। तो पहले कहते हैं सिनेप्सिस, बिल्कुल ठीक है, यानी यही कहते हैं। दूसरा कहते हैं लिंकेज, संलग्नता। संलग्नता ये नहीं होती, संलग्नता तो जीन बिना किसी परिवर्तन के एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, यानी gene without any change transfer from the one generation to next generation, तब उसको अपन लिंकेज कहते हैं, है ना, पास पास में होते हैं वो gene. Crossing over, crossing over नहीं कहते, क्रॉसिंग ओवर में तो क्या होता है, गुणसूत्रों के खंडों का आदान प्रदान होता है, exchange of the chromosomal segment होता है। और डी कहता है सिंडेसिस। सिंडेसिस एक सर्जरी है, बोन्स की सर्जरी है, जहां पे जॉइंट का प्रत्यारोपण यानी जॉइंट रिप्लेसमेंट किया जाता है, एक्सचेंज किया जाता है, उसको सिंडेसिस कहते हैं। इसका मतलब ये भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं आएगा, तो परफेक्ट आंसर जो जाता है वो है A, synapsis. During which phase of cell cycle amount of DNA in cell remain at 4C level if initial amount is denoted as 2C? यदि डीएनए की प्रारंभिक मात्रा 2C हो तो कोशिका चक्र की किस अवस्था में कोशिका में डीएनए की मात्रा 4C स्तर तक हो जाएगी? क्वेश्चन समझ में आया होगा, बिल्कुल सिंपल सा है कि स्टार्टिंग में हमको डीएनए की मात्रा 2C दे रखी है और उसके बाद में अगर वो 4C हो जाती है तो बताओ वो कौन सी ऐसी स्टेज होगी जिसमें वो 4C रहेगी, उसके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, वो बदलेगी नहीं। ये सवाल हमसे पूछ रहा है। पहले कहता है वो ओनली जी टू फेज होगी, दूसरा कहता है G two and M phase होगी, तीसरा कहता है G naught and G one phase होगी, और चौथा कहता है G one and S phase होगी। इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको यह समझ में आ जाना चाहिए कि डीएनए का रेप्लिकेशन, डीएनए का प्रतिकृतिकरण एस फेज में होता है, है ना। ये जो एस फेज है इसमें डीएनए एक का क्या हो जाता है, डबल हो जाता है, है ना। अगर ये टू सी है तो ये टू सी और ये टू सी कितने हो जाएंगे, फोर सी हो जाते हैं, राइट। इससे पहले जी वन है उसके अंदर हमेशा क्या रहेगा, टू सी ही रहेगा, उसके अंदर कोई चेंज नहीं आने वाला। इसके आगे जी टू जो आता है उसमें भी क्या रहेगा, फोर सी रहेगा। इसके आगे आती है एम फेज, है ना। जी टू के आगे कौन सी फेज आती है, एम फेज। उसमें प्रोफेज तक ठीक है, मेटाफेज तक ठीक है, एनाफेज में क्रोमोसोम अलग अलग होने लगे और टीलोफेज में वापस न्यूक्लियस के अंदर जाके टू सी टू सी में कन्वर्ट हो गए। इसका मतलब एम फेज में भी वो क्या बन जाएंगे, लास्ट में जाते जाते टू सी और टू सी के अंदर वो कन्वर्ट हो जाएंगे। हमसे सवाल पूछा गया है कि वो फोर सी ही रहेंगे। देखिए आप क्वेश्चन ढंग से, है ना। कोशिका चक्र की किस अवस्था में डीएनए की मात्रा फोर सी स्तर तक हो जाती है, फोर सी लेवल की हो जाती है, राइट। तो आंसर में जी टू और एम, एम होगा नहीं क्योंकि एम के अंदर देखो वो टू सी टू सी हो गया, जी टू ठीक है यहाँ पे। फिर कहता है G naught and G one, G naught तो इससे भी पहले आने वाली है, उसमें भी क्या रहेगा, टू सी ही रहेगा, और जी वन में भी क्या रहेगा, टू सी रहेगा, तो यानी ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। G one and S, G two में तो टू सी है, एस में जरूर फोर सी है, लेकिन जी वन यहाँ पे गलत दे रखा है। यानी इस क्वेश्चन के हिसाब से जो आंसर जाता है वो जाता है only in G two phase, क्योंकि जी टू फेज के अंदर क्या रहेगा, वो फोर सी रहेगा। एस के अंदर तो बना था, जी टू में रहेगा, आगे वापस जाते हुए टू सी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा ए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आ सकता है नीट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, chromosome number is halved in meiosis. अर्धसूत्री विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या आधी कब हो जाती है? सिंपल सा क्वेश्चन, कौन सी ऐसी फेज है जहां पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाएंगे, आधे हो जाएंगे, ये हमें पूछा जा रहा है। तो आपने सुना होगा एक मियोसिस फर्स्ट है, एक मियोसिस सेकंड है, एक अर्धसूत्री प्रथम, एक अर्धसूत्री द्वितीय है। अर्धसूत्री प्रथम में, मियोसिस फर्स्ट में नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं, इसलिए उसको न्यूनकारी विभाजन यानी रिडक्शनल डिवीजन कहते हैं। मियोसिस सेकंड में को हम सम विभाजन कहते हैं, इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं, जितने क्रोमोसोम रहते हैं उसमें उतने ही रह जाते हैं, उसमें कोई चेंज नहीं आता। तो जब रिडक्शनल डिवीजन मियोसिस फर्स्ट है तो गुणसूत्रों की संख्या अगर आधी होगी तो कब होगी, एनाफेज फर्स्ट में ही तो होगी, है ना, क्योंकि एनाफेज फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम, समजात गुणसूत्र जो है वो ध्रुवों की ओर गति करने लग जाते हैं, क्रोमोसोम जो है वो ध्रुवों पर पहुंच जाते हैं, यानी नंबर ऑफ क्रोमोसोम वहीं पर हाफ हो जाते हैं और वो सेंट्रोमियर नहीं टूटता वहां पे। इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, एनाफेज फर्स्ट में सेंट्रोमियर नहीं टूटता, समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण हो जाता है, पृथक पृथक हो जाते हैं, एक दूसरे से दूर चले जाते हैं और नंबर ऑफ क्रोमोसोम को आधे कर देते हैं, राइट। इसलिए इस क्वेश्चन में एक ऑप्शन दे रखा है मेटाफेज फर्स्ट, एक ऑप्शन दे रखा है एनाफेज फर्स्ट, एक दे रखा है मेटाफेज सेकंड और एक टीलोफेज फर्स्ट। तो इस क्वेश्चन का जो परफेक्ट आंसर जाना चाहिए वो है एनाफेज फर्स्ट।
ठीक है, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाएंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, which of the following option given the correct sequence of event during mitosis. निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सूत्री विभाजन के दौरान होने वाली घटनाओं का सही क्रम है? यानी जो समसूत्री विभाजन होता है, माइटोसिस होता है, उनकी जो घटनाएं हैं उनके लिए परफेक्ट सीक्वेंस कौन सा है, सही क्रम कौन सा है, ये हमें सेलेक्ट करना है, राइट। देखते हैं कौन सा दे रखा है। पहला कहता है कंडेंसेशन यानी संघनन, दूसरा कहता है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअसेंबली यानी केंद्रक झिल्ली का विलुप्तीकरण होना, फिर कहता है क्रॉसिंग ओवर, फिर जीन विनिमय होना, और फिर कहता है सेग्रीगेशन यानी पृथक्करण होना, और फिर कहता है टीलोफेज यानी अंत्यावस्था आना। आपने अगर नोटिस किया हो तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ माइटोसिस लिखा हुआ है, यानी आप देखें सूत्री विभाजन लिखा है, और सूत्री विभाजन में क्रॉसिंग ओवर नहीं होता क्योंकि ये तो मियोसिस का है, अर्धसूत्री विभाजन का है। तो पहले ही ऑप्शन यहाँ पे कट गया, पहला ऑप्शन ही गलत हो गया, राइट। इसको अपन ने यहां से हटा दिया। फिर कहता है कंडेंसेशन यानी संघनन होगा प्रोफेज में, प्रोफेज में संघनन होता है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअसेंबली, केंद्रक झिल्ली जो है वो विलुप्त होती है, बिल्कुल प्रोफेज, लेट प्रोफेज के अंदर केंद्रक झिल्ली विलुप्त हो जाती है। फिर आता है अरेंजमेंट एट इक्वेटर, मेटाफेज में गुणसूत्र क्या होते हैं, इक्वेटोरियल प्लेट पे, मेटाफेज प्लेट पे आ जाते हैं, यानी मेटाफेज दिखा रहा है। सेंट्रोमियर डिवीजन यानी एनाफेज दिखा रहा है, सेंट्रोमियर टूटता है तो एनाफेज आ रही है। फिर सेग्रीगेशन, एनाफेज के ही लास्ट में क्या होता है, गुणसूत्र ध्रुवों की ओर, क्रोमोसोम पोल्स की तरफ मूव करते हैं, और लास्ट में आ जाता है टीलोफेज, तो दो नए न्यूक्लियस बन जाते हैं। यानी ये जो है अरेंजमेंट बिल्कुल सही दे रखा है, यानी ये किसके दे रखे हैं, प्रोफेज के दे रखे हैं, ये किसके दे रखा है, मेटाफेज का दे रखा है, ये किसका दे रखा है, एनाफेज का दे रखा है, ये भी लेट एनाफेज का है, और ये किसका है, टीलोफेज का दे रखा है। यानी ये सीक्वेंस तो बिल्कुल सही दे रखा है, राइट। तीसरा क्या कहता है, कंडेंसेशन, फिर क्रॉसिंग ओवर। यहां आप देखें, आप फिर से क्रॉसिंग ओवर आ गया, और ये क्रॉसिंग ओवर जो आ गया ये यहां पर गड़बड़ है क्योंकि ये तो अर्धसूत्री विभाजन का है, इसलिए अपन पहले से ही काट देते हैं क्योंकि पूछा तो माइटोसिस है। नेक्स्ट आता है कंडेंसेशन, अरेंजमेंट एक इक्वेटर, ठीक है, कंडेंसेशन होगा प्रोफेज में, इक्वेटर पर अरेंजमेंट होगा, इसका मतलब मेटाफेज प्लेट पे आएंगे तो मेटाफेज, फिर सेंट्रोमियर का डिवीजन यानी एनाफेज, और फिर सेग्रीगेशन यानी एनाफेज का लेट, और फिर टीलोफेज। आप देखें ये भी सही दे रखा है, ये वाला सीक्वेंस भी सही दे रखा है, लेकिन इस वाले सीक्वेंस में एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअसेंबली जो दे रखी है, यानी जो केंद्रक झिल्ली का विलुप्तीकरण हो रखा है वो एक्स्ट्रा दे रखा है, यानी कंप्लीट बता रखा है। तो डी वाला ऑप्शन भी सही है, बी वाला ऑप्शन भी सही है, but B is most appropriate answer, बिल्कुल सही आंसर जो जाता है वो बी, क्योंकि उसमें एक चीज एक्स्ट्रा बता रखी है, वो है disassembly of the nuclear membrane, और उसका अरेंजमेंट भी सही बता रखा है, इसलिए हम यहाँ पे आंसर लगाएंगे बी, राइट।
During cell division sometime there will be failure of separation of sister chromatid. This event is called. कोशिका विभाजन के दौरान कभी-कभी सिस्टर क्रोमेटिड का अलग होना असफल हो जाएगा, यह घटना क्या कहलाती है, है ना। सिंपल सी चीजें ये कह रहा है कि जब जब cell division होता है, अच्छा क्वेश्चन आ सकता है, नीट में आने लायक क्वेश्चन है ये, कि जब जब क्रोमोसोम का सेपरेशन होता है तो क्या होगा, या पृथक्करण या विभाजन होता है, तो अगर क्रोमेटिड टूटे ही नहीं, एक दूसरे से अलग हो ही नहीं, तो क्या होगा, या उस अवस्था को, उस, उस प्रोसेस को अपन क्या कहेंगे, है ना। ऑप्शन देखते हैं। पहला कहता है इंटरफेरेंस कहेंगे। इंटरफेरेंस का मतलब है उसके अंदर कोई ना कोई इंटरफेयर कर रहा है, उसके अंदर कह रहे हैं कि कुछ ना कुछ जो है सम्मिलित हो रहा है। दूसरा कहता है कॉम्प्लीमेंटेशन, यानी संपूरकता उसको कहेंगे क्या। तीसरा कहता है कोइंसिडेंस, कोइंसिडेंस हो गया, अपने आप हो गया, अचानक से हो गया, ठीक है, तो कोइंसिडेंस था, ये तो काम हो गया। और फिर कहता है नॉन डिसजंक्शन, चौथा कहता है नॉन डिसजंक्शन। तो मैं आपको बता देता हूं, आपने डाउन सिंड्रोम पढ़ा होगा, पढ़ा है डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम में 21वें गुणसूत्रों की क्या हो जाती है, ट्राइसोमी हो जाती है, यानी 21वां गुणसूत्र डबल हो जाता है। क्यों? क्योंकि क्रोमोसोम नॉन डिसजंक्शन के लिए चले जाते हैं, एक साथ में गुणसूत्र ज्यादा चले जाते हैं। इनको कहते हैं ना एन्यूप्लॉइडी, कहीं गुणसूत्र कम चले जाना, कहीं गुणसूत्र ज्यादा चले जाना। क्यों? क्योंकि गुणसूत्रों का प्रॉपरली विभाजन नहीं हो पाया है, तर्कु तंतु उनमें कमजोर बने हैं, स्पिंडल फाइबर वीक थे, इसलिए क्रोमोसोम को खींच नहीं पाए और तोड़ नहीं पाए, तो एक साथ में गुणसूत्र चले जाए, इसका मतलब उनका डिसजंक्शन हुआ ही नहीं, है ना। इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर जाता है वो है डी, नॉन डिसजंक्शन, क्योंकि स्पिंडल फाइबर उनको तोड़ नहीं पाए, और यही सवाल हमसे पूछा गया है कि उसको हम क्या कहेंगे, तो आंसर रहता है D. Very important question. Next question देखेंगे, anaphase promoting complex APC is protein degradation machinery necessary for proper mitosis of animal cell. If APC defective in human cell, which of the following is expect to occur? Anaphase promoting complex जंतु कोशिका में समसूत्री विभाजन के सुचारू रूप से होने के लिए आवश्यक प्रोटीन डिग्रेडेशन मशीनरी है, है ना। तो यदि मानव कोशिका में एपीसी त्रुटिपूर्ण है तो निम्न में से क्या घटक होगा, मतलब क्या घटित होगा। ये कह रहा है जो एपीसी है, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स प्रोटीन की जो बात कर रहे हैं, है ना, ये देखिए एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स प्रोटीन की बात कर रहे हैं एपीसी, और अगर ये त्रुटिपूर्ण हो जाए, ये डिग्रेड हो जाए तो क्या होगा, है ना। जैसे मैं एक चीज बताता हूं आपको, आपने सुना होगा कि सेकेंडरी ऊसाइट, द्वितीयक अंड कोशिका का अंडोत्सर्ग होता है, है ना। ह्यूमन की बॉडी में अंडोत्सर्ग किसका होता है, ओव्यूलेशन किसका होता है, सेकेंडरी ऊसाइट का, द्वितीयक अंड कोशिका का होता है।
जब उसके पास में स्पर्म पहुंचता है, यानी शुक्राणु जब उसके पास पहुंचता है, तो शुक्राणु के सीड्स पर, शुक्राणु के एक्रोसोम पर, स्पर्म के हेड पर एपीसी होता है, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स होता है। वो एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स जब उसको प्रोवाइड करता है, जब उसको वो देता है, तब उसका अर्धसूत्री सेकंड कंप्लीट होता है, एक ध्रुव काय बाहर निकलती है, तब उसका मियोसिस पूरा होकर वो ओवम में कन्वर्ट होता है और फिर फर्टिलाइजेशन होता है। याद आ रहा है? तो अगर हम यही कहें कि स्पर्म आए और उसका एपीसी नहीं हो, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स हो ही नहीं उसके ऊपर, तो क्या होगा फिर? तो वो सेकेंडरी oocyte सेकेंडरी oocyte ही रह जाएगी, उसका मियोसिस कंप्लीट होगा ही नहीं, पोलर बॉडी ध्रुव काय बाहर निकलेगी नहीं। सिंपल सा पॉइंट है। तो देखें यहां पर क्या कहता है, फर्स्ट ऑप्शन कहता है क्रोमोसोम will not condense, गुणसूत्रों का संघनन नहीं होगा। अरे गुणसूत्रों का संघनन प्रोफेज से रिलेटेड है, एनाफेज से नहीं। ऊपर दे रहा है वो एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, इसका मतलब ये नहीं हो सकता क्योंकि ये तो प्रोफेज से रिलेटेड पॉइंट है। सेकंड कहता है क्रोमोसोम will be fragmented, गुणसूत्र खंडित हो जाएंगे, गुणसूत्र छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है यहाँ पे। नेक्स्ट कहता है क्रोमोसोम will not segregate, गुणसूत्र पृथक नहीं होंगे। बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि जब एनाफेज ही नहीं होगा तो गुणसूत्रों का सेग्रीगेशन हो ही नहीं सकता। इसका मतलब यही आंसर इसका होगा। इसने अब तो ये तो बोला डिग्रेड मशीनरी, प्रोटीन खराब हो जाए तो, त्रुटिपूर्ण हो तो क्या होगा, डिफेक्टिव हो जाए तो क्या होगा, ये सवाल हमसे पूछा जा रहा है। तो आंसर जाता है C, chromosome will not segregate, पृथक नहीं होंगे। चौथा कहता है recombination of chromosome arms will occur, गुणसूत्र में भुजाओं में पुनर्संयोजन हो जाएगा। ऐसा भी कुछ नहीं है क्योंकि ये तो एनाफेज है और रिकॉम्बिनेशन पुनर्संयोजन जीन विनिमय क्रॉसिंग ओवर प्रोफेज फर्स्ट का कैरेक्टर है, वो यहां पे नहीं होगा, राइट। इसलिए आंसर इसका C. Match the stages of meiosis in column one to their characteristic feature in column second and select correct option. Column one में दी गई अर्धसूत्री विभाजन की विभिन्न अवस्थाओं का कॉलम दो में दिए गए उनके विशिष्ट लक्षणों के साथ मिलान कीजिए और सही विकल्प को चुनिए। ये इधर दे रखा है कॉलम वन, इधर दे रखा है कॉलम टू, और अपने को मैच करके इसका सही ऑप्शन जो है वो निकालना है। ठीक है, देखते हैं। यहां दे रखा है देखिए पैकाइटीन, है ना, पैकाइटीन आती दिमाग के अंदर आ जाना चाहिए कि यहाँ पे तो समजात गुणसूत्रों के अपुत्री क्रोमेटिड के बीच में जीन विनिमय होता है, यानी क्रॉसिंग ओवर यहाँ पर होता है, है ना, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में। तो सीधा सीधा आंसर क्या जाएगा, देखिए क्रॉसिंग ओवर टेक प्लेस, यानी सीधा गया थर्ड। उसके बाद में कहता है मेटाफेज फर्स्ट, है ना, मध्य अवस्था प्रथम। इसमें क्या होता है, है ना, यहाँ पे क्रोमोसोम जो है वो इक्वेटोरियल प्लेट पे आ जाते हैं, गुणसूत्र मध्यवर्ती पट्टी पर आ जाते हैं, इसका मतलब इसके लिए जाता है फोर्थ। फिर कहता है डायकाइनेसिस। डायकाइनेसिस क्या होता है, उपांति भवन, टर्मिनलाइजेशन, कियास्मेटा खिसक के जो है किनारों तक जाने लग जाता है, इसका मतलब यहां पर क्या आएगा, टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियास्मेटा। उसके बाद में आता है जाइगोटीन। तो जाइगोटीन में क्या होता है, समजात गुणसूत्र के जोड़े बनते हैं, यानी होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर बनते हैं, राइट। तो इस तरह से हमने मैच कर दिया यहाँ पर। तो ए के सामने देखें क्या आ रहा है, थर्ड, तो ए के सामने क्या आ रहा है, थर्ड।
बी के सामने क्या आ रहा है? फोर्थ, तो बी के सामने फोर्थ आ रहा है। सी के सामने क्या आ रहा है? सेकंड, तो सी के सामने सेकंड। और डी के सामने क्या आ रहा है? फर्स्ट। इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर जाता है वो आंसर जाता है A. A is a perfect match the column, right? A नहीं, सॉरी, इसमें ए नहीं है, ये बी आंसर है। ए के सामने लग गया, इसका सही आंसर कौन सा है? बी। ठीक है, B is a correct answer. फिर देखते हैं, during which stage of meiosis synaptonemal complex is formed. अर्धसूत्री विभाजन की किस अवस्था में दौरान सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का निर्माण होता है? ठीक है, क्वेश्चन आने लायक क्वेश्चन है, नीट में रिपीट हो जाते हैं कई बार। तो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स बोलो या सिनेप्स बोलो, बात एक ही है। दो समजात गुणसूत्र के जोड़े, the pair of two homologous chromosome, इसको अपन क्या कहते हैं? सिनेप्स। उनके बीच में प्रोटीन अरेंज हो जाता है तो उसको कह देते हैं सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स। ठीक है, तो कहां होता है? सीधा आंसर है जाइगोटीन के अंदर होता है। पहला ऑप्शन कहता है लेप्टोटीन, लेप्टोटीन में नहीं, वहां पे तो पतले तंतुनुमा हमको क्रोमेटिन दिखाई देते हैं, थिन थ्रेड लाइक क्रोमेटिन दिखाई देता है। जाइगोटीन बिल्कुल सही आंसर है ना। डिप्लोटीन में तो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स टूटने लगता है, डिप्लोटीन में सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स डिसॉल्व होने लगता है। याद रखना, अगर ये क्वेश्चन आए कि सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स डिसॉल्व कहां होगा तो डिप्लोटीन होगा। और डायक पैकाइटीन, पैकाइटीन में तो क्रॉसिंग ओवर होता है, जीन बने में होता है। तो आंसर इसका क्या गया? B, zygotene. At metaphase chromosome are attached to the spindle fibre by their. Metaphase अवस्था में गुणसूत्र तर्कु तंतुओं से किसके द्वारा लगे रहते हैं या चिपके रहते हैं? ये कह रहे हैं जो मेटाफेज स्टेज है वहां पे क्रोमोसोम किसके द्वारा चिपके हुए रहते हैं, किसके द्वारा लगे हुए रहते हैं। अगर मैं मेटाफेज स्टेज बनाऊं, जैसे मैंने सेल बनाई है ना, इस सेल के अंदर ये क्रोमोसोम मैंने यहां पर बनाए, ये गुणसूत्र मैंने यहां पर बनाए। अब ये कह रहा है कि मेटाफेज है, ये यहाँ पे पोल्स हैं और इसके बाद में ये स्पिंडल फाइबर यानी ये तर्कु तंतु है। तो बताओ ये तर्कु तंतु गुणसूत्र में कहां लगे रहते हैं, किस जगह पे लगे रहते हैं, ये सवाल हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, पहला ऑप्शन कहता है काइनेटोकोर से लगे रहते हैं, दूसरा कहता है सेंट्रोमियर से लगे रहते हैं, तीसरा कहता है सैटेलाइट द्वारा लगे रहते हैं, और चौथा कहता है सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन द्वितीयक संकीर्णों द्वारा लगे रहते हैं। तो मैं आपको बता दूं, क्रोमोसोम के अंदर, गुणसूत्र के अंदर दो संकीर्ण होते हैं, है ना। एक क्रोमोसोम में दो कॉन्स्ट्रिक्शन होते हैं, दो संकीर्ण होते हैं। पहले संकीर्ण को हम सेंट्रोमियर कहते हैं। ये क्या कहलाता है? पहले संकीर्ण को हम सेंट्रोमियर या फिर गुणसूत्र बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम?
गुणसूत्र बिंदु कहते हैं। लेकिन इस बिंदु के दोनों ओर एक प्रोटीन की डिस्क होती है। ये देखिए, इस गुणसूत्र बिंदु के दोनों ओर प्रोटीन की डिस्क होती है। इस डिस्क को अपन काइनेटोकोर कहते हैं, राइट। ये जो डिस्क है, इस डिस्क को हम क्या कहते हैं? काइनेटोकोर कहते हैं। और इसी काइनेटोकोर से स्पिंडल फाइबर यानी तर्कु तंतु जो है वो जुड़े रहते हैं। तो क्वेश्चन यही हमसे पूछा गया है कि बताओ मेटाफेज में स्पिंडल फाइबर तर्कु तंतु गुणसूत्र के किस जगह से जुड़ते हैं? तो आंसर क्या जाता है? काइनेटोकोर से जुड़ते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर है ए, काइनेटोकोर। क्या आंसर जाता है? ए, काइनेटोकोर, राइट। ये जो नीचे वाला बिंदु है, ये नीचे वाला जो पॉइंट है, इसको अपन कहते हैं सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन, द्वितीयक संकीर्णन कहते हैं। और द्वितीयक संकीर्णन के नीचे वाला जो गुणसूत्र का खंड होता है इसे हम सैटेलाइट कहते हैं। तो यहां से नहीं जुड़ता है, जुड़ता कहां पर है? काइनेटोकोर सेंट्रोमियर के ऊपर की प्रोटीन की डिस्क से जुड़ता है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाता है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Prophase of reductional division is divided into number of stages, the correct chronological sequences. अर्धसूत्री विभाजन की प्रोफेज अनेकों अवस्थाओं में विभाजित होती है, सही क्रम बताइए, है ना। क्वेश्चन कह रहा है कि जो मियोसिस होता है, अर्धसूत्री होता है, उसके अंदर जो प्रोफेज होती है उसकी बहुत सारी स्टेजेस होती है, पांच अवस्थाएं उसकी होती है, उनका सही सीक्वेंस क्या है? बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, कहीं दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले लेप्टोटीन, उसके बाद में जाइगोटीन, फिर पैकाइटीन, फिर डिप्लोटीन और फिर डाइकाइनेसिस। ये इसका सीक्वेंस है। अब इस सीक्वेंस को अपने को आइडेंटिफाई करना है ऑप्शन के अंदर। देखिए पहला कहते हैं लेप्टोटीन, फिर पैकाइटीन, गलत चला गया। लेप्टोटीन के बाद तो जाइगोटीन आना चाहिए, लेप्टोटीन फिर डिप्लोटीन, ये भी गलत है। लेप्टोटीन, जाइगोटीन फिर डिप्लोटीन दे दिया, यहाँ पैकाइटीन आना चाहिए था, ये भी ऑप्शन गलत है। Leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis, इसका मतलब डी ऑप्शन यहाँ पे सही तरीके से मिलाया गया है। जो सीक्वेंस है वो है answer D. What is the correct sequence of the steps given here? Also work out the process depleted in the steps. यहां दिए गए पदों का सही क्रम क्या है और पदों का सही प्रक्रिया के साथ में मिलाया गया है, है ना। तो देखते हैं कौन कौन से प्रोसेस यहाँ पे करेक्ट है, कौन कौन सी प्रक्रिया यहाँ पे सही दे रखी है। देखो पहला प्रोसेस, पहला पॉइंट कहता है homologous chromosome move towards opposite pole of the cell, chromosome do not separate. समजात गुणसूत्र कोशिका के विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं और क्रोमेटिड पृथक नहीं होते हैं। जब ये स्टेटमेंट हमने पढ़ा तो हमारे दिमाग के अंदर एक पॉइंट आया कि जब एनाफेज आती है फर्स्ट, उसमें होमोलोगस क्रोमोसोम समजात गुणसूत्र एक दूसरे से दूर दूर जाते हैं, लेकिन उनके जो क्रोमेटिड होते हैं वो एक दूसरे से अलग नहीं होते, पूरा क्रोमोसोम पोल पे जाता है कंप्लीटली और उनके क्रोमेटिड टूटते नहीं है। ये इसका मतलब ये जो पहली फेज दे रखी है ये एनाफेज फर्स्ट की है। किसकी दे रखी है ये? एनाफेज फर्स्ट की दे रखी है, राइट। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, chromosome gather together at the two poles of the cell and the nuclear membrane reform. गुणसूत्र कोशिका के ध्रुवों पर एक साथ एकत्रित हो जाते हैं तथा केंद्र की झिल्ली पुनर्निर्मित हो जाती है। कह रहा है जो केंद्रक झिल्ली है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, दोबारा से बन जाती है। जब दोबारा से बन जाती है तो सीधा हमारे दिमाग के अंदर आंसर आना चाहिए टीलोफेज, है ना, अंत्यावस्था। अंत्यावस्था में क्या होता है, गुणसूत्र ध्रुवों पर पहुंच जाते हैं, चारों ओर केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर और गोल्जी काय वापस बन जाते हैं। इसका मतलब ये कौन सी फेज होगी, टीलोफेज होगी, यानी अंत्यावस्था के फेज दे रखी है, है ना। उसके बाद में क्या कहता है, homologous chromosome pair and exchange the segment. समजात गुणसूत्र युग्म में रहते हैं, फिर खंडों का आदान प्रदान कहते हैं। तो जब समजात गुणसूत्रों का जोड़ा बनता है तो जाइगोटीन, और फिर उनमें जो सेगमेंट है वो एक्सचेंज करते हैं, खंडों का फिर आदान प्रदान होता है तो वो पैकाइटीन है। इसका मतलब ये दोनों प्रोफेज फर्स्ट के हैं, है ना। ये दोनों किसके लिए दे रखे हैं, प्रोफेज फर्स्ट के लिए दे रखे हैं। तो ये कौन सी होगी फिर, टीलोफेज फर्स्ट हो जाएगी, है ना। लास्ट नेक्स्ट कहता है homologous chromosome align on centre plate. समजात गुणसूत्र सेंट्रल प्लेट में पंक्तिबद्ध एकत्रित हो जाते हैं। बिल्कुल बाइवेलेंट या जो टेट्राड होता है, समजात गुणसूत्र का जो जोड़ा होता है वो कहां आ जाता है, वो मेटाफेज प्लेट पर आ जाता है। तो मेटाफेज प्लेट पर कब आ जाता है, मेटाफेज फर्स्ट में आ जाता है, है ना। तो इसका आंसर क्या जाएगा, मेटाफेज फर्स्ट, इसमें जाता है मेटाफेज फर्स्ट, है ना। और फिर फिफ्थ कहता है the haploid cell separate completely. अगुणित कोशिका पूर्ण रूप से पृथक हो जाती है। जब अगुणित कोशिका बनी गई है, पूरी पूरी अलग हो गई है, इसका मतलब वो साइटोकाइनेसिस है, कोशिका द्रव्य विभाजन है, जिसमें खांच द्वारा यानी फरो फॉर्मेशन से या सेल प्लेट यानी कोशिका पट द्वारा कोशिका पूरी की पूरी अलग हो चुकी है, यानी वो है साइटोकाइनेसिस, ठीक है ना। तो ये क्या जाएगा, साइटोकाइनेसिस जाएगा। तो अब अपन देखते हैं सीक्वेंस क्या सही रहेगा इसका। तो सबसे पहले क्या आती है, प्रोफेज फर्स्ट आती है, इसका मतलब पहले आएगा सबसे पहले थर्ड, तो देखिए थर्ड पहले में ही दे रखा है। उसके बाद में क्या आएगा, प्रोफेज के बाद मेटाफेज यानी फोर्थ, ये देखिए फोर्थ यहां आ रहा है। उसके बाद में आएगा कौन सा, एनाफेज यानी फर्स्ट, तो बिल्कुल फर्स्ट यहां पर आ रहा है। उसके बाद में आएगा टीलोफेज यानी सेकंड यहां पर आएगा, और फिर लास्ट में आएगा साइटोकाइनेसिस यानी फिफ्थ पॉइंट यहां पर आ रहा है। इसका मतलब जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्टली मैच किया गया है। अच्छा क्वेश्चन है, है ना। तो ये आपके कॉन्सेप्ट को बिल्कुल स्ट्रांग बनाएंगे और सारे टॉपिक कवर कर देंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
When cell has stalled DNA replication fork, which checkpoint should be predominantly activated? जब कोशिका में डीएनए प्रतिकृतिकरण द्विशाख रुक जाता है तब किस जांच बिंदु को प्रभावी रूप से सक्रिय करना चाहिए? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो समझ लेते हैं अपन इसको। ये जो हमारा सवाल है ये सेल के चेक पॉइंट से रिलेटेड है, है ना, जांच बिंदु जिसको अपन कहते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। दो तरह के चेक पॉइंट होते हैं कोशिका विभाजन के लिए, cell division के लिए। एक को अपन कहते हैं जी वन एस चेक पॉइंट और एक को कहते हैं जी टू एम चेक पॉइंट, है ना। जी टू एम चेक पॉइंट को हम और क्या कहते हैं, M P F, M phase promoting factor भी कहते हैं। तो दो चेक पॉइंट है, एक को अपन कहते हैं जी वन से लेके एस के बीच में जी वन एस चेक पॉइंट कहते हैं, और दूसरे वाले को हम क्या कहते हैं, जी टू एम चेक पॉइंट कहते हैं। दो तरह के चेक पॉइंट है, राइट। ये जो पहले वाला चेक पॉइंट है ये डीएनए के रेप्लिकेशन से रिलेटेड है, डीएनए के प्रतिकृतिकरण से संबंधित है, यानी डीएनए का रेप्लिकेशन प्रॉपरली होता है, इसलिए इसको मेजर चेक पॉइंट कहते हैं। मुख्य चेक पॉइंट यही होता है कि डीएनए का प्रतिकृतिकरण होगा कि नहीं होगा, डीएनए सही प्रतिकृतिकरण के लिए जा रहा है कि नहीं जा रहा है, इसलिए ये वाला इंपॉर्टेंट होता है। दूसरा कहता है क्रोमोसोम बनेंगे कि नहीं बनेंगे, आगे का एम फेज आएगी कि नहीं आएगी, karyokinesis, prophase, metaphase, anaphase, telophase, ये होगा कि नहीं होगा, उसके लिए ये वाला चेक पॉइंट है। <clears throat> हमसे क्वेश्चन पूछा है when cell has stalled DNA. देखें आप क्या दे रखा है, स्टॉल्ड डीएनए। स्टॉल्ड डीएनए का मतलब ये होता है कि जब डीएनए प्रतिकृतिकरण के लिए जा रहा है, डीएनए रेप्लिकेशन के लिए जब जा रहा है, तो प्रतिकृतिकरण को यानी ओआरआई को पहचानना पड़ता है, है ना, प्रतिकृतिकरण उद्भव स्थल को पहचानना पड़ता है। अगर वो पहचान में ही नहीं आ रहा है, वहां पर प्रोटीन ही अवेलेबल नहीं है, जीवन के जो प्रोटीन है वो बने ही नहीं और ओआरआई को आइडेंटिफाई नहीं किया जा रहा, तो रेप्लिकेशन का फॉर्क ही नहीं बनेगा, है ना, प्रतिकृतिकरण द्विशाख बनेगी नहीं, तो आगे प्रतिकृतिकरण होगा कैसे? इसका मतलब जीवन में सही तरीके से काम नहीं किया गया है, इसलिए स्टॉल्ड डीएनए रेप्लिकेशन हुआ है, राइट। इसका मतलब कौन सा चेक पॉइंट काम करना चाहिए वो आपके सामने है, तो जी वन एस चेक पॉइंट यहां पर जो काम करना चाहिए, राइट, तो जी वन एस चेक पॉइंट यहां पर काम करना चाहिए। तो पहला कहता है both G two M and M, ठीक है, एम वाला कोई चेक पॉइंट नहीं होता, जी टू एम का होता है। सेकंड कहता है जी वन एस चेक पॉइंट, तो बिल्कुल इस क्वेश्चन का आंसर जाता है B, G one S check point, right. Good question. What is not seen during mitosis in somatic cell? कायिक कोशिकाओं में समसूत्री विभाजन के दौरान क्या दिखाई नहीं देता है, है ना। ये कह रहा है जब कायिक कोशिका है, सोमैटिक सेल है, बॉडी की कोशिका है, जब उसमें जब समसूत्री चल रहा है, माइटोसिस चल रहा है, तो उसमें कौन सी चीज है जो दिखाई नहीं देगी, कौन सी चीजें अपन देख नहीं पाएंगे, वो ये कह रहा है। पहले कह रहा है स्पिंडल फाइबर नहीं देख पाएंगे उसके अंदर, दूसरा कहता है क्रोमोसोम मूवमेंट नहीं देख पाएंगे उसके अंदर, गुणसूत्रीय गति। तीसरा कहता है डिसअपियरेंस ऑफ न्यूक्लियोलस नहीं देख पाएंगे, केंद्रिका का गायब नहीं होना देख पाएंगे। और चौथा कहता है सिनेप्सिस नहीं देख पाएंगे। देखो स्पिंडल फाइबर तो बनेंगे, प्रोफेज में बनना शुरू हो जाते हैं, मेटाफेज में पूरा का पूरा बन जाता है, स्पिंडल एपरेटस तर्कु उपकरण बन जाता है, मेटाफेज में बन जाता है। क्रोमोसोम का मूवमेंट, गुणसूत्रों की गति एनाफेज में दिखेगी, बिल्कुल है। डिसअपियरेंस ऑफ न्यूक्लियोलस, ये भी प्रोफेज के अंत में, लेट प्रोफेज में क्या होता है, केंद्रिका केंद्रक झिल्ली ईआर हट जाते हैं, यानी ये भी दिखाई देगा। लेकिन आता है सिनेप्सिस, ये आप देखिए सिनेप्सिस, युगली, जोड़ा, समजात गुणसूत्रों का जोड़ा, अरे ये तो अर्धसूत्री से संबंधित है, किससे रिलेटेड है, ये तो मियोसिस से रिलेटेड है, ये तो अर्धसूत्री से संबंधित है। तो जो अर्धसूत्री से संबंधित है वो एक तो कायिक कोशिका में कैसे दिखेगा और समसूत्री के दौरान कैसे दिखेगा, ये देखिए सोमैटिक सेल, ये देखिए सोमैटिक सेल दे रखी है, कायिक कोशिका दे रखी है, तो उनमें तो मियोसिस होता नहीं है, यानी इसका आंसर जाता है सिनेप्सिस, डी आंसर आएगा। क्लियर है? In which stage of cell division chromosomes are most condensed? कोशिका विभाजन की किस अवस्था में गुणसूत्र सर्वाधिक संघनित होते हैं, है ना, गुणसूत्र पूर्ण रूप से कंडेंस हो चुके हैं, संघनित हो चुके हैं, वो कौन सी वाली स्टेज है? तो देखिए प्रोफेज में गुणसूत्र संघनन के लिए जाते हैं, यानी संघनन हो रहे होते हैं, और मेटाफेज में गुणसूत्रों का पूरा संघनन हो जाता है, कंप्लीटली कंडेंसेशन हो जाता है। याद रखना बच्चों, मेटाफेज में क्रोमोसोम का संघनन कंप्लीट होता है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और उस दौरान क्रोमोसोम छोटे और मोटे दिखाई देते हैं। कैसे दिखते हैं? छोटे छोटे दिखते हैं और मोटे मोटे दिखते हैं, क्योंकि ये फ्रेश क्रोमोसोम है, नए नए बने हैं। और इसीलिए इसी मेटाफेज में हम क्रोमोसोम की मॉर्फोलॉजिकली यानी उसकी आकारिकी का अध्ययन कर पाते हैं, क्योंकि यहां क्रोमोसोम पूरे बने हैं। अगली फेज में तो टूटने लग जाएंगे, प्रोफेज में बन रहे थे, मेटाफेज में कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। तो पहला कहता है प्रोफेज गलत है, क्योंकि प्रोफेज में तो बन रहे होते हैं। दूसरा आता है मेटाफेज, बिल्कुल सही है, यहाँ कंप्लीट हो जाते हैं। एनाफेज में तो गुणसूत्र बिखर जाते हैं, टूट जाते हैं। और लास्ट में टीलोफेज, टीलोफेज में गुणसूत्र अपना अस्तित्व खो देते हैं, उनका विसंघनन होता है, डीकंडेंसेशन होता है, कंडेंसेशन नहीं होता है। इसका मतलब आंसर जाता है B, metaphase. In meiosis crossing over initiated at, अर्धसूत्री में क्रॉसिंग ओवर कब प्रारंभ होता है, यह सवाल पूछ रहा है कि भाई अर्धसूत्री विभाजन होगा, बताओ क्रॉसिंग ओवर कब होगा, बताओ जीन विनिमय कब होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है। जाइगोटीन में होगा क्या, डाइकाइनेसिस में होगा, लैप्टोटीन में होगा, पैकाइटीन में होगा? तो आंसर क्या जाता है, पैकाइटीन में होगा, ठीक है। और पैकाइटीन में क्रॉसिंग ओवर शुरू होता है, डिप्लोटीन में क्रॉसिंग ओवर कंप्लीट हो जाता है। याद रखें, पैकाइटीन में शुरू होता है, डिप्लोटीन में कंप्लीट हो जाता है। हमसे पूछा शुरू कब होता है, इसलिए हमने आंसर क्या लगा दिया इसका, पैकाइटीन। डिप्लोटीन वो देखिए ऑप्शन में ही नहीं दे रखा है, इसलिए वहां का कंफ्यूजन है भी नहीं। तो आंसर जाता है इसका D, pachytene.
जाइगोटीन में तो समजात गुणसूत्र के जोड़े बनते हैं। डायकाइनेसिस में क्या होता है, है ना, डायकाइनेसिस उपांति भवन होता है, कियास्मेटा जो है वो हटने लग जाता है। और लेप्टोटीन में क्रोमेटिन धागे के जैसे दिखाई देते हैं, है ना, फिर, फिर कह सकते हैं कि डबल डबल गूंथे हुए क्रोमेटिन दिखाई देते हैं, वो लेप्टोटीन रहता है। DNA and histone protein are synthesized during the following phase of cell phase. Question कह रहा है कोशिका चक्र की किस अवस्था के दौरान डीएनए तथा हिस्टोन प्रोटीन का संश्लेषण होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है। कह रहा है डीएनए कब सिंथेसाइज होता है, हिस्टोन कब बनता है। तो कोशिका चक्र की सेल साइकिल की जो इंटरफेज होती है, उस इंटरफेज में जो एस फेज, जिसको सिंथेसिस फेज कहते हैं, वहां पर क्या होता है, डीएनए का रेप्लिकेशन, प्रतिकृतिकरण होता है, हिस्टोन प्रोटीन बनते हैं और सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन भी होता है, तारक केंद्र का द्विगुणन भी होता है। ये तो तीन इवेंट जो है वो एस फेज में होते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर जाना चाहिए वो क्या जाना चाहिए, एस फेज। ठीक है, जीवन में एस फेज की तैयारियां होती है, that's why we can say G one is a preparative phase of the S phase, यानी जी वन को हम एस की तैयारी की अवस्था कहते हैं। जी टू में ट्यूबुलिन प्रोटीन बनते हैं और वो एम फेज की तैयारी होती है, यानी वो अगले वाली फेज की तैयारी है। तो सिंथेसिस कब होगा, डीएनए कब बनेंगे, तो आंसर है एस फेज, सी आंसर रहेगा। Select the correct option with respect to the mitosis. Mitosis यानी समसूत्री के विषय में सही विकल्प को चुनिए। मतलब आप माइटोसिस को दिमाग में रखें और ये जो ऑप्शंस दे रखे हैं उसके अंदर जो करेक्ट ऑप्शन है वो हमें सेलेक्ट आउट करना है। तो देखिए, पहला कहता है chromosome moves to the spindle equator and get aligned along equatorial plate in metaphase. मध्यावस्था में गुणसूत्र स्पिंडल की मध्य रेखा पर चले जाते हैं तथा मध्य रेखा प्लेट के साथ साथ पंक्तिबद्ध हो जाते हैं। ये तो बात सही है ना कि मेटाफेज में क्या होता है, तर्कु तंतु गुणसूत्रों को पकड़ के घुमा के सेंटर के अंदर लेके आ जाते हैं, जिससे इक्वेटोरियल प्लेट बन जाती है, मध्यावस्था पट्टिका बन जाती है। बिल्कुल ये बात तो सही कह रही है। और हम तो क्या क्या सेलेक्ट करना है, सही विकल्प चुनना है, इसलिए आप इसको मार्क करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. तो करेक्ट ऑप्शन के लिए जो ए ऑप्शन है वो यहां पर सही दे रखा है। दूसरा कहता है chromatid separate but remain in the centre of the cell in anaphase. पश्चावस्था में क्रोमेटिड पृथक हो जाते हैं परंतु कोशिका के केंद्र में बने रहते हैं, फिर काहे के पृथक हो जाते हैं, यानी क्रोमेटिड अलग अलग हो जाते हैं लेकिन फिर भी वो सेंटर, सेल के सेंटर में रह जाते हैं। अरे यार वो तो ध्रुवों पे चले जाते हैं, पोल्स पे चले जाते हैं। स्टेटमेंट गलत दे रखा है, ये गलत हो गया। फिर कहता है chromatids starts moving towards opposite pole in telophase. अंत्यावस्था में क्रोमेटिड विपरीत ध्रुवों की ओर जाते हैं, नहीं अंत्यावस्था में विपरीत ध्रुवों की नहीं, और एनाफेज में विपरीत ध्रुवों की ओर जाते हैं।
फोर्थ कहता है Golgi complex and endoplasmic reticulum are still visible at the end of prophase. Golgi सम्मिश्र तथा अंतर्द्रव्य जालिका पूर्वावस्था के अंत पर भी दृश्यमान रहते हैं। ये कह रहा है कि जो गोल्जी बॉडी है, ईआर है, ये प्रोफेज के लास्ट में भी दिखते रहते हैं। गलत हो गया ना ये, क्योंकि हमें पता है लेट प्रोफेज में, प्रोफेज के अंत में आते आते केंद्रिका, केंद्रक झिल्ली, ईआर, गोल्जी बॉडी सब विलुप्त हो जाते हैं। इसका मतलब ये वाला ऑप्शन भी गलत दे रखा है। तो सही आंसर क्या है इसका? ए। ए यहां पर बिल्कुल सही स्टेटमेंट माइटोसिस से रिलेटेड है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, mitosis spindle have main protein. Mitotic, mitotic spindle जिसको अपन कहते हैं, उसका मुख्य प्रोटीन कौन सा है? तो देखो बच्चों, ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि ओवरऑल आपसे सीधा ये पूछ रहा है कि बताओ स्पिंडल फाइबर, तर्कु तंतु कौन से प्रोटीन का बनता है, है ना। तो मैं आपको बता देता हूं, देखो एक प्रोटीन है, एक प्रोटीन है, उस प्रोटीन का नाम है ट्यूब्यूलिन। क्या नाम है उसका? एक ट्यूब्यूलिन प्रोटीन होता है। ट्यूब्यूलिन प्रोटीन एक छोटी सी एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाता है जिसको कहते हैं माइक्रोट्यूब्यूल, सूक्ष्म नलिका। क्या बनाता है वो? माइक्रोट्यूब्यूल यानी सूक्ष्म नलिका बनाता है। और ये माइक्रोट्यूब्यूल पॉलीमराइज होकर स्पिंडल फाइबर बनाता है, यानी ये आगे जाके क्या बनाएगा? स्पिंडल फाइबर बनाएगा, तर्कु तंतु बनाएगा। समझ में आया? तो हमसे यही तो सवाल पूछा गया है कि माइटोटिक स्पिंडल यानी जो तर्कु तंतु है वो कौन से प्रोटीन से बना हुआ, उसका मुख्य प्रोटीन कौन सा है? ऑप्शन कहता है ट्यूब्यूलिन, तो हमारे सामने दे रखा है। दूसरे कहते हैं मायोसिन। मायोसिन प्रोटीन तो कॉन्ट्रैक्टाइल यानी संकुचनशील प्रोटीन पेशियों के अंदर होता है, वो यहां पे नहीं आएगा। कई बार इसको डाइनिन कहते हैं, ये तो स्पिंडल फाइबर को खींचने का काम करता है, याद रखें स्पिंडल को खींचने का काम करता है, तर्कु तंतु को खींचेगा, ये मोटर प्रोटीन कहते हैं। ट्रोपोमायोसिन, ये भी मसल्स के अंदर है, एक्टिन के सक्रिय स्थल को ढकने के लिए होता है, एक्टिन के एक्टिव साइड को कवर करने के लिए होता है। और डाइनिन, डाइनिन को हम क्या कहते हैं? मोटर प्रोटीन कहते हैं। डाइनिन को हम क्या कहते हैं? मोटर प्रोटीन कहते हैं। तो ये देखो, ये माइक्रोट्यूब्यूल, सपोज करो ये माइक्रोट्यूब्यूल यानी ये तर्कु तंतु है, सपोज करते हैं तर्कु तंतु, ठीक है। इस तर्कु तंतु के ऊपर क्या लगा हुआ है? एक प्रोटीन लगा हुआ है जिसे हम कहते हैं डाइनिन या फिर क्या कहते हैं मोटर प्रोटीन। ये मोटर प्रोटीन एटीपी से एनर्जी लेके, एटीपी से ऊर्जा लेके क्या करेगा? अपने एक्सिस पर रोटेट होगा, घूमेगा। जब ये घूमेगा तो ये स्पिंडल को खींचेगा, और जब ये स्पिंडल को यानी तर्कु तंतु को जब खींचेगा तभी तो गुणसूत्र सेंट्रोमियर से टूटेगा, अलग होगा। यानी ये तो स्पिंडल को खींचने वाला प्रोटीन है, ये स्पिंडल बनाने वाला प्रोटीन नहीं है। तो स्पिंडल बनाने वाला जो प्रोटीन है वो कौन सा है? ए ट्यूब्यूलिन प्रोटीन, राइट। तो ए आंसर इसका करेक्ट है।
Which of the following is used as the mitotic spindle poison? निम्न में से किसका उपयोग माइटोटिक स्पिंडल पॉइजन के रूप में किया जाता है? ये कह रहा है कि कौन सा ऐसा है तो समसूत्री के तर्कु तंतुओं के लिए विष है, पॉइजन है, उसको खत्म करेगा, उसको तोड़ेगा या उसको बनने नहीं देगा। पहला कहता है कैल्शियम। कैल्शियम में तो कैल्शियम तो हेल्पफुल होता है, सहायक होता है। मैग्नीशियम भी हेल्पफुल होता है। ट्यूबुलिन, ट्यूबुलिन से तो स्पिंडल फाइबर बनता है। लेकिन चौथा ऑप्शन कहता है कॉल्चिसिन, बिल्कुल सही है, कॉल्चिसिन एक एल्कलॉइड है, है ना, एक केमिकल है, एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट है कॉल्चिसिन, जो कॉल्चिकम ऑटमनेल से मिलता है और माइक्रोट्यूब्यूल के बहुलीकरण को रोकता है, उसके पॉलीमराइजेशन को रोक देता है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाता है D, colchicine. Best stage to observe shape, size and number of chromosome is. किस अवस्था में गुणसूत्रों की संख्या, गुणसूत्रों का आकार और उसकी आकृति का प्रेक्षण किया जा सकता है, है ना। ओवरऑल मैं ये बोल दूं कि कौन सी ऐसी फेज है बताओ जिसमें गुणसूत्रों की मॉर्फोलॉजी का यानी उसकी आकारिकी का अध्ययन किया जाता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन आ गया। प्रोफेज में क्रोमोसोम पूरे बनते नहीं है, है ना, क्योंकि क्रोमोसोम का कंडेंसेशन चल रहा है। एनाफेज में क्रोमोसोम टूट जाते हैं क्योंकि तर्कु तंतु पकड़ के खींच के तोड़ देते हैं। आगे टूट गए, पीछे बने नहीं, बीच की कौन सी फेज है? मेटाफेज। और मेटाफेज में आप क्रोमोसोम की प्रॉपरली स्टडी कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं, क्योंकि वो इक्वेटोरियल प्लेट पे लगे रहते हैं, मेटाफेज प्लेट पे लगे रहते हैं, राइट। इसका मतलब मेटाफेज उसकी मॉर्फोलॉजिकली स्टडी के लिए बेस्ट फेज रहेगी। तो इस क्वेश्चन में इंटरफेज नहीं जाएगा, आंसर क्या जाता है? मेटाफेज। इंटरफेज में तो क्रोमेटिन नजर आते हैं, क्रोमोसोम तो बनते ही नहीं है, है ना, याद रखें इंटरफेज में क्रोमेटिन होते हैं, मेटाफेज में दिखेंगे, प्रोफेज में बन रहे हैं, टीलोफेज के अंदर वापस विसंगनित हो जाते हैं। टीलोफेज में क्रोमोसोम विसंगनित होकर क्रोमेटिन बन जाते हैं, यानी यहां पे भी नहीं दिखेंगे। तो सही आंसर इसका है B, metaphase. A stage in cell division is shown in the figure. Select the answer which gives correct identification of the stages with its characteristic. चित्र में कोशिका विभाजन की एक अवस्था दिखाई गई है, अवस्था की सही पहचान करें और उसका सही विशेषता को चुनिए। ये देखिए डायग्राम दे रखा है, ये कह रहा है डायग्राम को आप पहचानें, आइडेंटिफाई करें और उसकी जो करेक्ट स्टेज है उसके बारे में आप बता दीजिए। अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं तो एनसीईआरटी का डायग्राम है, है ना। आप इस डायग्राम को गौर से देखो तो दो चीजें आपको नजर आ रही है। एक तो यहां पर आपको देखो केंद्रक झिल्ली यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बनती हुई नजर आ रही होगी, ये फुल नहीं है, बन रही है, देखो रैंडम रैंडम है, तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन रही है। और दूसरा यहां देखें आप फरो बन रहा है, खांच बन रही है, देखिए यानी यहां पर क्या बन रहा है, फरो, यानी खांच निर्माण भी हो चुकी है। तो वो कब होती है, एक एनिमल सेल में होती है, जंतु कोशिका में होती है। कब होती है, साइटोकाइनेसिस में, केंद्र कोशिका द्रव विभाजन के दौरान होता है। इसका मतलब ये जो स्टेज दे रखी है ये टीलोफेज की है, जहां केंद्रक झिल्ली और केंद्रिका पुनर्निर्माण हो रहा है और साथ साथ में साइटोकाइनेसिस भी शुरू हो चुका है, कोशिका द्रव विभाजन भी प्रारंभ हो चुका है। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम। तो देखिए पहला कहता है टीलोफेज अंत्यावस्था, सामने कहता है endoplasmic reticulum and nucleolus do not reform yet. Endoplasmic reticulum और केंद्रिका अभी तक दोबारा बने ही नहीं है, गलत है, वो बन रहे हैं, देख रही है आप डायग्राम के अंदर दिखा रखा है, यानी ये नहीं हो सकता। दूसरा कहता है टीलोफेज है, अंत्यावस्था है, न्यूक्लियर एनवेलप रिफॉर्म्स, केंद्रक झिल्ली वापस बन गई है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स रिफॉर्म्स यानी जो गोल्जी काय है वो भी दोबारा से बन गया है। बात तो सही कह रहा है ये, यानी टीलोफेज तो है और ये दोबारा से बन रहे हैं, यहाँ पे कंप्लीटली दोबारा से रिसिंथेसाइज होना स्टार्ट हो चुका है। क्लियर है? लेट एनाफेज, एनाफेज की तो बात ही नहीं है, ये तो टीलोफेज के लेट अवस्था की बात है, लेट, लेट टीलोफेज है ये, एनाफेज लेट नहीं है ये। और साइटोकाइनेसिस सेल प्लेट फॉर्म, ये देखिए आप क्या दे दिया इसने, गड़बड़ दे दिया, सेल प्लेट नहीं बन रही है, कोशिका पट्टी नहीं बन रही है, कोशिका पट्टी तो पादप कोशिकाओं में बनती है बच्चों, इसका मतलब ये तो फरो है, ये तो खांच है, ये तो एनिमल सेल के बारे में बात चल रही है, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन भी गलत दे रखा है, इसलिए सही आंसर जाता है B. B is a correct answer, right. Meiosis takes place in, अर्धसूत्री विभाजन कहां होता है? ये कह रहा है अर्धसूत्री विभाजन जो है वो कहां होता है, ये हमें बताना है। पहला ऑप्शन कहता है मेगा स्पोर के अंदर होता है, ठीक है, जिसको अपन गुरु बीजाणु कहते हैं उसमें होता है। दूसरा कहता है मियोसाइट्स, अर्धसूत्री कोशिकाओं में होता है। तीसरा कहता है कोनिडिया, कोनिडिया के अंदर होता है। और चौथा कहता है जेम्यूल के अंदर होता है। किसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है? देखो आप एनसीईआरटी पढ़ोगे, एनसीईआरटी के अंदर भी दे रखा है कि जो मियोसिस होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, वो मियोसाइट्स के अंदर होता है, यानी उन जननी कोशिकाओं में होता है जिनको अगुणित बनाना है, ये उन जर्मिनल सेल्स में होता है जिनको हमें हैप्लॉइड सेल में कन्वर्ट करना है, उनको मियोसाइट्स कहते हैं। इसका आंसर तो सीधा क्या है, मियोसाइट्स है। कई बच्चे सोच रहे होंगे कि मेगास्पोर, नहीं बच्चों, मेगास्पोर मदर सेल, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका में जब अर्धसूत्री होता है तो चार गुरु बीजाणु का रेखीय चतुष्क बनता है, राइट। यानी मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस से मेगास्पोर का लीनियर टेट्राड बनता है, उस टेट्राड में से तीन मरते हैं और एक पीछे बचता है, यानी मेगास्पोर में तो ऑलरेडी मेगास्पोर मदर सेल का मियोसिस हो चुका है, ये तो ऑलरेडी एन है।
मेगास्पोर क्या है? ऑलरेडी एन है, अगुणित है, अगुणित में अर्धसूत्री नहीं होता, ठीक है। कोनिडिया, कोनिडिया किसका है? कोनिडिया फंगस का है, यानी कवकों के अंदर बनता है कोनिडिया, एक बाह्य बीजाणु है, है ना, जो बीजाणु धानी में नहीं बनता और अगतिशील बीजाणु है। तो किससे बनता है? माइटोसिस से, समसूत्री से बनते हैं, क्योंकि कवक पहले से ही अगुणित होते हैं, कवक पहले से ही अगुणित हैं। Fungus are already haploid and they can form conidia through the mitotic division, not from the meiotic division. Gemmules क्या है? अंतः मुकुलन को गेम्यूल कहते हैं। छोटे छोटे जो स्पॉन्जिला के अंदर, यूस्पॉन्जिया के अंदर जो छोटे छोटे गेम्यूल्स अंदर की तरफ मुकुलन बनते हैं ना, उनको हम गेम्यूल कहते हैं। और what is budding? Budding is a unequal division, the result of unequal mitosis, यानी असमान समसूत्री से बनते हैं, अर्धसूत्री से नहीं बनते हैं। इसका मतलब आंसर क्या जाएगा इसका? बी, मियोसाइट्स। क्लियर है? The complex formed by a pair of synapsed homologous chromosomes is called. सूत्र युग्मित समजात गुणसूत्रों के युग्म द्वारा बनाए गए सम्मिश्र को क्या कहा जाता है, है ना। ये कह रहा है कि जो कॉम्प्लेक्स है वो कब बन जाता है? सिनेप्सिस से बन जाता है। समजात गुणसूत्रों का जो जोड़ा बन जाता है उसको क्या कहा जाता है, ये सवाल पूछा जा रहा है। पहला कहता है क्या उसको एक्सोनिम कहा जाता है, अक्ष सूत्र कहा जाता है। दूसरा कहता है क्या उसको इक्वेटोरियल प्लेट कहा जाता है। तीसरा कहता है क्या उसको काइनेटोकोर कहते हैं। और चौथा ऑप्शन कहता है उसको बाइवेलेंट कहते हैं, राइट। तो देखिए जब दो समजात गुणसूत्र जो है, ये टू होमोलोगस क्रोमोसोम जो है, वो अगर पास पास में आ जाए, पास पास में आ जाए और ये एक कॉम्प्लेक्स बना ले, तो हम इसको क्या कहते हैं? बाइवेलेंट कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? बाइवेलेंट, या फिर इसको क्या कहते हैं? टेट्राड कहते हैं, यानी चतुष्क भी कहते हैं, राइट। इसका मतलब सही आंसर क्या जाता है इसका? बाइवेलेंट, यानी युगली अपन इसको कह सकते हैं। एक्सोनिम किसको कहते हैं? अक्ष सूत्र में कंफ्यूजन क्या होगा? तो एक्सोनिम कहते हैं हम सीलिया और फ्लैजिला, पक्ष्माभ और कशाभिका के अंदर जो नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट है, तंतु का, फिलामेंट का, उसको अपन क्या कहते हैं? एक्सोनिम कहते हैं, ठीक है। जो तंतु होते हैं ना कक्ष, पक्ष्माभ और कशाभिका के, उनके अंदर जो नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट होता है उसको हम एक्सोनिम कहते हैं। इक्वेटोरियल प्लेट, गुणसूत्र अगर क्रोमोसोम अगर सेल के बिल्कुल सेंटर में आके इकट्ठे हो जाते हैं तब उसको अपन इक्वेटोरियल प्लेट कहते हैं, है ना। और काइनेटोकोर, काइनेटोकोर तो प्रोटीन की डिस्क है, बता चुका हूं मैं, यानी यहां पर और यहां पर जो प्रोटीन की डिस्क होती है उसे हम क्या कहते हैं? काइनेटोकोर कहते हैं, यानी ये काइनेटोकोर नहीं है, तो आंसर क्या जाएगा? बाइवेलेंट जाएगा, आंसर है डी।
DNA replication in bacteria occurs. जीवाणुओं में डीएनए प्रतिकृतिकरण कहां होता है? क्वेश्चन कह रहा है प्रोकैरियोट्स है, बैक्टीरिया है, उसका डीएनए का प्रतिकृतिकरण जो है वो कहां होता है, ये सवाल पूछ रहा है। पहले कहते हैं कि ड्यूरिंग एस फेज में, एस फेज में होता है। दूसरा कहते हैं विद इन न्यूक्लियोलस, केंद्रिका के अंदर होता है। तीसरा कहता है प्रायर टू फिजन, यानी विखंडन से पहले हो जाता है। और चौथा कहता है जस्ट बिफोर द ट्रांसक्रिप्शन, अनुलेखन से पहले होता है। देखो बात आ गई है प्रोकैरियोट की, यूकैरियोट होता है ना, अगर मानव की cell, human cell, yeast cell, कोई भी यूकैरियोटिक होती तो हम सीधा एस फेज लगा देते हैं। हमसे पूछा गया बैक्टीरिया के बारे में, जीवाणु के बारे में पूछा गया, तो हम एस फेज नहीं लगाएंगे। बैक्टीरिया के डिवीजन की, बैक्टीरिया के विभाजन की दो ही अवस्थाएं होती है, एक को कहते हैं डीएनए फेज और एक को कहते हैं विखंडन अवस्था, यानी कह सकते हैं फिशन फेज। दो ही फेज होती है, रेप्लिकेशन फेज और फिशन फेज। रेप्लिकेशन एक प्रतिकृतिकरण अवस्था जिसको डीएनए अवस्था भी कहते हैं, और दूसरे वाले को क्या कहते हैं, द्विविखंडन अवस्था कहते हैं। जब द्विविखंडन होने वाला होगा उससे जस्ट पहले क्या हो जाएगा, डीएनए का रेप्लिकेशन हो जाएगा। यानी दो ही अवस्था है, द्विविखंडन और डीएनए का रेप्लिकेशन, यानी अपन कह सकते हैं प्रायर टू फिशन, विखंडन से पहले हो जाएगा। ठीक है, दो ही फेज होती है। एस फेज की अपन उनमें बात करते नहीं है, प्रोकैरियोट के लिए एस फेज नहीं बात करते हैं, यूकैरियोट के लिए एस फेज की बात करते हैं। वहां सेल साइकिल की बात नहीं करते, वहां पर अपन सिर्फ दो फेज की बात करते हैं, DNA phase and fission phase. ठीक है, डीएनए की प्रावस्था और विखंडन की प्रावस्था की बात करते हैं। तो एस फेज तो चला गया, न्यूक्लियोलस केंद्रिका, प्रोकैरियोट तो प्रोकैरियोट है, न केंद्रक है न केंद्रिका, न न्यूक्लियस है न न्यूक्लियोलस है। जस्ट बिफोर ट्रांसक्रिप्शन के भाई अनुलेखन से जस्ट पहले जरूरी थोड़ी है, रेप्लिकेशन तो यही होता है, और अनुलेखन तो जब यानी ट्रांसक्रिप्शन की जरूरत तब पड़ती है जब प्रोटीन बनाना होता है, लक्षणों की अभिव्यक्ति करनी होती है, कैरेक्टर को एक्सप्लेन करना होता है, तब ट्रांसक्रिप्शन की जरूरत पड़ती है। डीएनए तो डिवीजन से पहले क्या करता है, रेप्लिकेशन करता है और कह सकते हैं प्रतिकृतिकरण करता है, राइट। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा C. Number of chromatids at metaphase is, metaphase में क्रोमेटिड की संख्या कितनी होगी? मेटाफेज चल रही है, बताओ उसमें क्रोमेटिड कितने होंगे, अर्ध गुणसूत्रण जो है वो कितने होंगे, ये बताना है। पहले कहते हैं two each in mitosis and meiosis, यानी समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन में प्रत्येक में दो दो होंगे क्या? दूसरे कहता है two in mitosis and one in meiosis, समसूत्री में दो होंगे, अर्धसूत्री में एक होगा। Two in mitosis and four in meiosis, समसूत्री में दो और अर्धसूत्री में चार होंगे।
One in mitosis and two in meiosis, समसूत्री में एक और अर्धसूत्री में दो होंगे। तो अगर मैं आपको एक क्वेश्चन, एक पॉइंट यहां पे मैं तुम्हारे सामने रखता हूं कि अगर ये क्वेश्चन ये दिया होता कि भाई मेटाफेज में, जैसे नंबर ऑफ मेटाफेज पूछ रखा है, अगर होता कि मेटाफेज में और मेटाफेज फर्स्ट में क्रोमेटिड की संख्या बताओ, है ना, what are the count of chromatid in metaphase and metaphase first, तो हमारे लिए क्वेश्चन का आंसर निकालना बहुत आसान हो जाता। कैसे आसान हो जाता? हम यहां पर बोलते हैं कि भाई मेटाफेज में क्रोमोसोम माइटोसिस में तो ऐसा दिखता है, समसूत्री का क्रोमोसोम तो ऐसा दिखता है, है ना, और अगर अर्धसूत्री का क्रोमोसोम देखें अपन तो कैसा दिखता है, तो अर्धसूत्री का क्रोमोसोम मेटाफेज में हमें ऐसा दिखता, बिल्कुल ऐसा दिखता। तो इसको अपन क्या कहते हैं, यह है बाइवेलेंट, है ना, यानी चतुष्क। ये क्या है, मोनोवेलेंट यानी डायाड यानी द्विक, है ना। अब इसमें देखो आप कितने क्रोमेटिड हैं, वन एंड टू। इसमें कितने क्रोमेटिड है, वन टू थ्री एंड फोर। इसका मतलब इसका क्वेश्चन का सही आंसर क्या जाना चाहिए कि माइटोसिस में तो दो और मियोसिस के अंदर चार होने चाहिए। यानी इस क्वेश्चन में अगर ये दे दिया होता कि मेटाफेज फर्स्ट में कितने होंगे, तो अगर ये मेटाफेज सेकंड पूछ लेता, अर्धसूत्री का मेटाफेज सेकंड पूछ लेता, तो हम कह देते हैं दो ही माइटोसिस में और दो ही मेटाफेज सेकंड में, क्योंकि मेटाफेज सेकंड में भी मोनोवेलेंट क्रोमोसोम ही होते हैं। तो हम यहां कंसिडर ये कर रहे हैं कि हमसे वो भिन्नता पूछ रहा है, डिफरेंशिएशन पूछ रहा है, तो अपन पहले से दिमाग में लेके चल रहे हैं कि ये मेटाफेज फर्स्ट के बारे में है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा two in mitosis and four in meiosis. Answer है इसका C. The correct sequence of the phases of cell cycle, कोशिका चक्रण की अवस्थाओं का सही क्रम कौन सा है, है ना। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है कि अगर जब भी अपन सेल साइकिल की बात करते हैं और उसके अपन आ, उसकी डायरेक्शन की बात करते हैं तो हम क्या कहते हैं, सबसे पहले जी वन, फिर एस, फिर जी टू और फिर एम फेज की बात करते हैं, राइट। तो जो सीक्वेंस जाना चाहिए जी वन, एस, जी टू और एम। तो देखिए जी वन, फिर एस और फिर जी टू और एम, यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर जाता है डी। डायरेक्ट क्वेश्चन है ये। Cell in G naught phase, G zero प्रावस्था की कोशिकाएं कैसी होती है, या उसमें कोशिका में जी जीरो अवस्था जब आएगी तो क्या होगा। पहला कहता है एग्जिट द सेल साइकिल, कोशिका चक्र से बाहर निकल जाएगी। दूसरे कहता है एंटर द सेल साइकिल, कोशिका चक्र में प्रवेश कर जाएगी। तीसरा कहता है सस्पेंड द सेल साइकिल, कोशिका चक्र को स्थगित कर देगी। और डी कहता है termination of the cell cycle, कोशिका चक्र को समाप्त कर देगी, है ना, कि कोशिका चक्र ही समाप्त हो जाएगा, बंदी हो जाएगा।
जी not phase को हम क्विसेंट फेज कहते हैं, शांत अवस्था कहते हैं, है ना। ये हर सेल के साइकिल के अंदर आती है। जब कोशिका चक्र पूरा होता है तो एक बार सेल जी नॉट में एंट्री करती है, रेस्ट लेती है और दोबारा से भी जीवन में एंट्री करती है। अगर लगातार cell division करना हुआ तो ठीक है, जब जरूरत पड़ेगी तब करना हुआ तो, तो जी नॉट में आके थोड़ी देर के लिए वो रुक जाएगी और फिर वापस जीवन के अंदर एंट्री करके डिवीजन करना लग जाएगी। कुछ कोशिकाएं ऐसी होती है, कुछ सेल ऐसी होती है जो लाइफ में कभी डिवाइड नहीं करती, जो कभी डिवाइड नहीं करती, वो परमानेंटली जी नॉट में रहती है, वो जीवन से बाहर आके जी नॉट के अंदर चली जाती है। एनसीईआरटी कहती है, क्या कहती है? Exit from the G one phase, वो जीवन से बाहर निकल के जी नॉट में चली जाती है। तो जी नॉट को क्या कहा जाना चाहिए? ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, नीट के अंदर आ रखा है। देखिए आप, ये neet 2019 का एक क्वेश्चन था और ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था। मोस्ट कई बच्चों ने लगाया सस्पेंड द सेल साइकिल, कई बच्चों ने लगाया एग्जिट द सेल साइकिल, ठीक है। लेकिन जब बाद में करेक्टेड आंसर की आई थी तो उन्होंने बता दिया था कि ये क्या रहेगा, एग्जिट द सेल साइकिल, और उसमें बच्चों को मार्क्स मिल गए थे। इसका मतलब सही जो आंसर जाएगा वो जाएगा A, exit the cell cycle. वो कोशिका चक्र से बाहर आ जाती है, रेस्ट करती है, शांत है, क्विसेंट है, जब डिवीजन करना होगा तो फिर जीवन के अंदर एंट्री कर जाएगी, राइट। तो इस क्वेश्चन का आंसर रहता है A. Identify the correct statement with regard to the G one phase of interphase. अंतरावस्था की जीवन प्रावस्था के बारे में सही कथन का चयन कीजिए। कह रहा भाई जो अंतरावस्था है उसकी जो जीवन फेज है उसके लिए सही स्टेटमेंट कौन सा है इंटरफेज के लिए, वो आपको बताना है। पहला कहता है डीएनए सिंथेसिस और रेप्लिकेशन टेक प्लेस, डीएनए का संश्लेषण या प्रतिकृतिकरण होता है। तो अपन क्या बोलते हैं, ये तो एस फेज में होता है, ये तो जीवन का है ही नहीं। कौन सी फेज का है ये? एस फेज में होता है, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है? करेक्ट निकालना है। देखिए आप सही कथन जो है वो हमें निकालना है। किसके लिए निकालना है? जीवन फेज के लिए निकालना है। इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता। दूसरा कहता है reorganisation of all cell component take place, सभी कोशिका अवयवों का पुनर्संगठन होता है। तीसरा कहता है cell is metabolically active, grows but does not replication its DNA, कोशिका उपापचयी रूप से सक्रिय होती है, वृद्धि करती है, लेकिन डीएनए का द्विगुणन नहीं होता। और चौथा कहता है न्यूक्लियर डिवीजन टेक प्लेस, केंद्रक विभाजन हो जाता है, ठीक है। तो देखिए दूसरा ऑप्शन कहता है recognition of all cell component take place, ये सब कब होता है? टीलोफेज में। टीलोफेज का जब साइटोकाइनेसिस होता है तो सारे के सारे जो कोशिकांग हैं वो पृथक पृथक हो जाते हैं, रिकॉग्नाइज हो जाते हैं, पता चल जाते हैं कौन से हैं और इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाता है। यानी ये जो सेकंड है वो टीलोफेज के लिए है, जीवन के लिए या इंटरफेज के लिए नहीं है। सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव, ये बिल्कुल सही है कि जब जीवन फेज होती है, अंतरावस्था की जब जीवन फेज होती है तो उसमें आरएनए बनते हैं, प्रोटीन बनते हैं, यानी कोशिका की वृद्धि तो चली रही है, सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव तो है ही है, उपापचयिक रूप से सक्रिय है, लेकिन क्या डीएनए का प्रतिकृतिकरण कर रही है? नहीं कर रही है। डीएनए का प्रतिकृतिकरण तो एस अवस्था में होगा, ये उससे पहले की स्टेज है, इसलिए ये ऑप्शन सही जाता है।
चौथा कहता है न्यूक्लियर डिवीजन टेक प्लेस, केंद्रक विभाजन जीवन में नहीं एम फेज में होता है, यानी चौथा ऑप्शन एम फेज का दे रखा है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सही क्या है? C. Some dividing cell exit the cell cycle and enter vegetative inactive stage. This is called quiescent stage. This process occurs at the end of. कुछ विभाजित हो रही कोशिकाएं कोशिका चक्रण से बाहर निकल जाती है और कायिक निष्क्रियता अवस्था में प्रवेश कर जाती है, इसे शांत अवस्था कहा जाता है। यह प्रक्रिया किसके अंत में होती है? यह कह रहा है जो शांत स्टेज है, जी नॉट स्टेज है, वो कौन सी फेज के एंड में होगा? यह क्वेश्चन भी एनसीईआरटी का है, एनसीईआरटी की लाइन का है। बिल्कुल एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है कि जो कोशिकाएं विभाजन करना बंद कर देगी, जो सेल में डिवीजन की एबिलिटी एंड हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, वो जीवन से बाहर निकल जाएगी, exit from the G one phase और enter into the G naught phase, वो जी जीरो में प्रवेश कर जाएगी। तो पहला कहता है क्या एम फेज से बाहर निकलने वाली है, जीवन से बाहर निकलने वाली है? तो एनसीईआरटी की लाइन के अकॉर्डिंगली तो ये आंसर बिल्कुल परफेक्ट है कि वो जीवन से बाहर निकल के जी नॉट में एंट्री कर जाएगी। According to the line of NCERT, NCERT की पंक्तियों के वाइज अपन इसका आंसर लगाते हैं B. Very important question, NEET में आया हुआ है, देखिए आप neet 2020 का ही क्वेश्चन है। Clear? During cell growth DNA synthesis take place on, कोशिका वृद्धि के दौरान डीएनए का संश्लेषण किस प्रावस्था में होता है? सिंपल सा क्वेश्चन, सबसे इजी क्वेश्चन, एस फेज। एस मतलब सिंथेसिस, और एस फेज में क्या होता है? डीएनए का प्रतिकृतिकरण, रेप्लिकेशन होता है, इसलिए ए आंसर जाएगा, राइट। जीवन में प्रोटीन आरएनए बनते हैं, जी टू में भी आरएनए और प्रोटीन बनते हैं, एम फेज में तो cell division के लिए जाती है क्योंकि गुणसूत्र बन जाते हैं, इसलिए आंसर है A S phase. Dissolution of synaptonemal complex occurs during, synaptonemal सम्मिश्र का विघटन होता है। ये कह रहा है कि जो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स है वो डिसॉल्व कब होगा, वो हटेगा कब? तो समझते हैं इसको। सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स बना कब था? जाइगोटीन में बना था, है ना। पूरा कब दिखा अपने को, ढंग से कब दिखा? पैकाइटीन में दिखा। और उस पैकाइटीन के अंदर क्या हुआ? क्रॉसिंग ओवर हुआ, जीन विनिमय हुआ, गुणसूत्रों के खंडों का आदान प्रदान हुआ, राइट। और फिर आ गई डिप्लोटीन। डिप्लोटीन के अंदर क्या होता है? सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का यानी समजात गुणसूत्रों का विघटन जो है वो शुरू होता है। क्यों शुरू होता है? क्योंकि वहां कियाज्मेटा दिखता है। समजात गुणसूत्रों में जो है प्रतिकृत, वो कहते हैं ना, रिपल्सन शुरू हो जाता है, प्रतिकर्षण शुरू हो जाता है। धीरे धीरे समजात गुणसूत्र एक दूसरे से दूर जाने लगते हैं और एक पॉइंट ऐसा आता है जिसको अपन कियाज्मेटा कहते हैं, जो बताता है वहां पे जीन विनिमय हुआ था।
तो कियाज्मेटा कब दिखता है? कियाज्मेटा तभी दिखता है जब सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स डिसॉल्व होने स्टार्ट हो जाते हैं, घुलने शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो सही आंसर जाना चाहिए वो डिप्लोटीन जाना चाहिए, क्योंकि वहीं पर कियाज्मेटा दिखना शुरू होता है, राइट। पहला ऑप्शन कहता है पैकाइटिन, नहीं, या तो जीन विनिमय हुआ था या तो वो सम्मिश्रण रहता है, है ना, जिसको अपन कह रहे हैं सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स। दूसरा कहता है जाइगोटीन, जाइगोटीन में तो समजात गुणसूत्र के जोड़े रहते हैं, या तो बनना शुरू हुआ था। डिप्लोटीन बिल्कुल सही है, यह आंसर क्या जाएगा? डिप्लोटीन। लैप्टोटीन में तो क्रोमेटिन जो है उलझे हुए क्रोमेटिन जैसे दिखते हैं, तो वो आंसर नहीं होगा। आंसर क्या रहता है? C, diplotene. Match the following the respect to the meiosis, है ना, गुणसूत्र विभाजन के संदर्भ में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। देखिए आपको ये मियोसिस के लिए कुछ फेजेस दे रखी है, कॉलम वन दे रखा है, कॉलम टू दे रखा है, अब इधर फेजेस दे रखी है, इधर उनके प्रोसेस दे रखे हैं, इनको मैच करना है और मैच करके सही ऑप्शन जो है वो हमें सेलेक्ट करना है, राइट। तो देखते हैं, इधर दिया है जाइगोटीन, है ना, तो आपको पता होगा कि जाइगोटीन में क्या होता है, समजात गुणसूत्र के होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर बनते हैं, जोड़े बनते हैं, इसका मतलब इसको सिनेप्सिस कहते हैं। तो सीधा क्या जाएगा यहाँ पे, डी फर्स्ट का फोर जाएगा सिनेप्सिस। दूसरा कहता है पैकाइटीन, तो पैकाइटीन में तो जीन विनिमय होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है, इसलिए इसके लिए क्या जाना है, सीधा थर्ड क्रॉसिंग ओवर। तीसरा कहता है डिप्लोटीन, डिप्लोटीन में क्या होता है, डिप्लोटीन में कियाज्मेटा दिखता है, है ना, तो इसका क्या जाना है, सेकंड कियाज्मेटा जाना है। और चौथा कहता है डायकाइनेसिस, तो डायकाइनेसिस में तो उपांति भवन होता है, टर्मिनलाइजेशन होता है, कियाज्मेटा खिसकता खिसकता गुणसूत्रों के एंड पर चला जाता है, यानी इसका फर्स्ट होने वाला है, राइट। तो अब देखते हैं, select the correct option from the following, सही विकल्प को चुनते हैं। ए का क्या मैच करता है, फोर, तो ए के सामने क्या मैच करता है, फोर मैच करता है, ठीक है। सेकंड के सामने क्या मैच करता है, तो थर्ड, तो सेकंड का थर्ड। सी का क्या मैच कर रहा है, तो सेकंड, तो सी का सेकंड। इसका मतलब इस क्वेश्चन का सही आंसर जो मैच करता है वो है B, right. The stage during which separation of paired homologous chromosome begins in, युग्मित समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण किस प्रावस्था में आरंभ हो जाता है? ये कह रहे हैं जो समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण है वो कौन सी फेज में शुरू होता है। एनसीईआरटी की लाइन मान सकते हो, अगर एनसीईआरटी में पढ़ते हो एनसीईआरटी को तो उस एनसीईआरटी में साफ लिखा हुआ है, नहीं तो मैं आपको समझा देता हूं। क्रॉसिंग ओवर हुआ था, जीन विनिमय हुआ था पैकाइटीन में, है ना, और फिर उसके बाद में जब डिप्लोटीन आया तो उन समजात गुणसूत्रों में, उन होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में प्रतिकर्षण यानी रिपल्सन स्टार्ट हुआ।
और गुणसूत्र जो समजात गुणसूत्र थे वो एक दूसरे से दूर दूर जाने शुरू हुए। जब वो दूर दूर गए तो एक बिंदु से वो चिपके हुए रह गए और वो बिंदु ये बता रहा है कि इस जगह पे क्रॉसिंग ओवर हुआ था और वही है कियाज्मेटा, राइट। इसका मतलब कियाज्मेटा का दिखना अपने आप में ये इंडिकेट करता है, अपने आप में ये संकेत देता है कि यहां पर होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन शुरू हो गया था, समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण जो है वो यहां पर शुरू हो गया था। इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो सही आंसर जाता है वो डिप्लोटीन जाता है। ऑप्शन देख लेते हैं, पैकाइटीन, पैकाइटीन में नहीं होगा, क्रॉसिंग ओवर होता है, डिप्लोटीन सही आंसर है, है ना। इसका आंसर क्या जाएगा, डिप्लोटीन। डायकाइनेसिस में तो स्पिंडल फाइबर अरेंज होते हैं, तर्कु तंतु किस अवस्था में व्यवस्थित होते हैं समजात गुणसूत्रों के पृथक्करण के लिए। The arrangement of spindle fibre to separate the homologous chromosome begins in diakinesis, तो वो डायकाइनेसिस जाता है, है ना। शुरू तो डिप्लोटीन में हो गए थे, स्पिंडल के थ्रू होना शुरू कब हो जाएंगे, डायकाइनेसिस में। और लास्ट आता है जाइगोटीन, उसमें तो जोड़े बने थे, तो इसका आंसर है B. At what stage of the cell cycle are histone protein synthesized in eukaryotic cell? सुकेंद्र की कोशिका के भीतर हिस्टोन प्रोटीन का संश्लेषण कोशिका चक्र की किस अवस्था पर होता है, है ना। ये कह रहा है कि हिस्टोन प्रोटीन का जो सिंथेसिस है वो सेल की कौन सी स्टेज में, कौन सी कौन सी फेज में होता है। पहला कहता है क्या जी टू फेज में, प्रोफेज की जी टू फेज में होता है। दूसरा कहता है एस फेज में होता है। तीसरा कहता है एंटायर प्रोफेज, संपूर्ण पूर्वावस्था के दौरान होता है। और डी कहता है ड्यूरिंग टीलोफेज, अंत्यावस्था के दौरान होता है। तो मैं आपको बता दूं जो प्रोफेज होती है, इंटरफेज होती है, इंटरफेज की जो एस फेज है उसमें डीएनए का प्रतिकृतिकरण रेप्लिकेशन होगा, हिस्टोन प्रोटीन का सिंथेसिस होगा और सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन भी होगा। यानी इस क्वेश्चन का आंसर जाता है B, during the S phase. During mitosis ER and nucleolus begins to disappear, है ना। माइटोसिस समसूत्री विभाजन के दौरान ईआर तथा न्यूक्लियोलस किस अवस्था में विलीन होना आरंभ कर देते हैं? ऐसी कौन सी फेज है जहां पर कह सकते हैं ईआर है, जीबी है, केंद्रक झिल्ली है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियोलस यानी केंद्रिका है, डिसअपियर हो जाते हैं। तो आपने सुना होगा प्रोफेज में ऐसा होता है, है ना। प्रोफेज में जब गुणसूत्रों का संघनन होता है, थोड़े बहुत क्रोमोसोम दिखाई देने लग जाते हैं, तो लेट प्रोफेज के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियर एनवेलप, ईआर, जीबी सब डिसअपियर होने लग जाते हैं। तो आंसर क्या जाना चाहिए, लेट प्रोफेज, प्रोफेज के अंत में जाना चाहिए। पहला ऑप्शन ही क्या कहता है, लेट प्रोफेज, यानी प्रोफेज के बाद वाली अवस्था में। अर्ली मेटाफेज, अर्ली मेटाफेज के अंदर क्या होता है कि डिसअपियरेंस जो है हो जाता है। क्वेश्चन आएगा कि बताओ कि डिसअपियरेंस किसमें हो जाता है, तो मेटाफेज, अर्ली मेटाफेज आ सकता है। ये कह रहा है होना आरंभ हो जाते हैं। देखिए आप, शुरू कब हो गए थे? तो शुरू हो गए थे लेट प्रोफेज में। आप एनसीईआरटी की लाइन पढ़ेंगे तो एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ मिलेगा कि मेटाफेज का प्रारंभ का सूचक कौन है, उसका संकेत कौन है। केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, ईआर और जीपी का डिसअपियरेंस। अगर वो विलुप्त हो जाते हैं तो वही बताते हैं कि मेटाफेज शुरू हो चुकी है, है ना। The disappearance of nuclear membrane, nucleolus, ER and GB the mark the indication of the initiation of metaphase, यानी मेटाफेज की शुरुआत का संकेत वही देते हैं, यानी ये सारी की सारी चीजें डिसअपियरेंस हो जाती है। लेकिन होना प्रारंभ पूछा है इसलिए हम लगाएंगे क्या, लेट प्रोफेज, इसका आंसर लगाएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर रहता है A. Identify the meiotic stage in which the homologous chromosome separate while the sister chromatid remain associated at their centromere. वो कौन सी अर्धसूत्री प्रावस्था है जिसमें समजात गुणसूत्र एक दूसरे से पृथक तो हो जाते हैं जबकि सेंट्रोमियर वो आपस में जुड़े रह जाते हैं। यानी ये कह रहा है कि देखो ये सेल है, इस सेल के अंदर ये पोल है, है ना, और यहां पर ये क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम है, राइट, ये क्रोमोसोम है। ये कह रहे हैं समजात गुणसूत्र एक दूसरे से पृथक हो गए। ये देखिए जो समजात गुणसूत्र है वो एक दूसरे से पृथक हो रहे हैं, लेकिन सेंट्रोमियर दिखाई दे रहा है। ये देखिए आप, सेंट्रोमियर दिखाई दे रहा है। तो ये जो डायग्राम मैंने बताया, बनाया है, कौन सी फेज का बनाया है? ये एनाफेज फर्स्ट है। एनाफेज फर्स्ट में इस प्रक्रिया से, इस प्रोसेस के वजह से नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं, गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। यानी यहाँ समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण तो हो रहा है लेकिन गुणसूत्रों का विभाजन नहीं हो रहा है, डिवीजन नहीं हो रहा है, इसलिए सेंट्रोमियर दिखाई दे रहा है। तो सीधा आंसर क्या जाता है, एनाफेज फर्स्ट, राइट। तो सी आंसर रहेगा इसका। सिनेप्सिस अकर्स बिटवीन, सूत्र युग्मन किन के बीच में होता है? सिनेप्सिस यानी समजात गुणसूत्र का जोड़ा किसके बीच में, यानी किसके बीच में सिनेप्सिस होता है ये पूछ रहा है। पहला कहते हैं एमआरएनए एंड राइबोसोम, एमआरएनए और राइबोसोम का जोड़ा बनने को कहते हैं कि synapsis. Spindle fibre and centromere, तर्कु तंतु और सेंट्रोमियर के साथ में अगर वो जुड़ते हैं तो उनके जोड़े को अपन कहते हैं सिनेप्सिस। तीसरा कहते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम, दो समजात गुणसूत्रों को अपन कहते हैं क्या सिनेप्सिस। और चौथा कहता है मेल एंड फीमेल गैमेट, एक नर और एक मादा युग्मक को कहते हैं क्या सिनेप्सिस। तो सिंपल सा आंसर है सिनेप्सिस युगली, जिसको अपन कहते हैं समजात गुणसूत्रों का जोड़ा। तो क्या आंसर आएगा, टू होमोलोगस क्रोमोसोम, दो समजात गुणसूत्रों के जोड़े को हम क्या कहते हैं, सिनेप्सिस या फिर सूत्र युग्मन या फिर युगली कहते हैं, राइट। तो आंसर इसका सीधा सी।
The enzyme recombinase is required at which stage of the meiosis? Recombinase enzyme अर्धसूत्री विभाजन की किस अवस्था में आवश्यक है, है ना। क्वेश्चन ये पूछा रिकॉम्बिनेज एंजाइम के बारे में। तो अगर आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं, नहीं तो मेरे पॉइंट को समझेंगे तो आपको डायरेक्टली समझ में आ जाएगा। जैसे सपोज करते हैं ये होमोलोगस क्रोमोसोम है, क्या समझे अपन, ये होमोलोगस क्रोमोसोम समजात गुणसूत्र है, इनका जोड़ा बन गया था जाइगोटीन में। जैसे ही पैकाइटीन में पहुंचे तो पैकाइटीन में इनके बीच में दो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में रिकॉम्बिनेज एंजाइम आ जाता है। कौन सा एंजाइम आ जाता है? रिकॉम्बिनेज एंजाइम आ जाता है, जिसको अपन एंडोन्यूक्लियस भी कहते हैं। ये रिकॉम्बिनेज एंजाइम इस क्रोमोसोम को भी काटता है, इस क्रोमोसोम को भी काटता है, इस क्रोमोसोम के इसके ऊपर शिफ्ट कर देता है और इसको इसके ऊपर शिफ्ट कर देता है, यानी एक्सचेंज ऑफ क्रोमोसोमल सेगमेंट कर देता है, यानी गुणसूत्रों के खंडों का आदान प्रदान कर देता है, जिसको क्रॉसिंग ओवर कहते हैं। क्या कहेंगे हम इसको? इसको हम कहेंगे क्रॉसिंग ओवर, यानी ये जीन विनिमय का काम कर देता है। इसका मतलब जहां जीन विनिमय होगा वहीं पर क्या आएगा, रिकॉम्बिनेज जो है वो यूज में आएगा। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, पैकाइटीन, क्योंकि क्रॉसिंग ओवर कहां होता है, पैकाइटीन फेज में होता है। कौन सी अवस्था में होगा, तो पैकाइटीन के अंदर होगा। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाता है, ए पैकाइटीन, यानी स्थूल पट इसका आंसर जाता है। जोड़ा बनता तो जाइगोटीन होता, डिप्लोटीन में तो ये हटने लग जाते हैं और डाइकाइनेसिस में तो कियाज्मेटा हट ही जाता है। तो इसका सही आंसर क्या जाता है, ए पैकाइटीन, राइट। तो इस तरह से हमने आज cell cycle and cell division के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए, जिसके कई सारी ऐसी टर्मिनोलॉजी है जो आपको समझाने की मैंने कोशिश की कि कहीं घुमा के फिर से अगर आ जाते हैं क्वेश्चन तो आपके आंसर गलत नहीं होंगे, क्योंकि नेगेटिव करना हमारे सिलेक्शन को पीछे खींचने के बराबर है। इसलिए सही आंसर निकालना, सही परफेक्ट कॉन्सेप्ट अप्लाई करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है ना। तो अपने कॉन्सेप्ट को बिल्डअप कीजिए, ठीक है, इस तरह से समझते रहिए, समझ समझ के क्वेश्चन को सॉल्व किए, क्वेश्चन को सही तरीके से पढ़िए, ऑप्शन सही तरीके से अंडरस्टैंड किए, दोनों में कॉम्बिनेशन, दोनों के अंदर आप कह सकते हैं कि दोनों को आप रिलेट किए, रिलेट कीजिए और उसके बाद ही उसका आंसर निकालिए, तो क्या होगा, आपका सिलेक्शन बहुत आसानी से हो जाएगा, right. Thank you, all the best.